Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग social pharmacy में जो हमारा चैप्टर चल रहा था, चैप्टर नंबर 4, ठीक है, जहां पे हमने कुछ बैक्टीरिया के बारे में बातें करी थी, थोड़ा एपिडेमियोलॉजी को समझा था, और आज हम लोग उसी को आगे बढ़ाते हुए जो अपना नेक्स्ट टॉपिक है respiratory infections, इसके अंदर बहुत सारे डिजीज दे दिए हैं, ठीक है। अगर पूरा काउंट करेंगे तो लगभग 11 ये 12, 13, 14, 15, 16, 16 डिजीज को हमें पढ़ना है। और इन डिजीज के अंदर बेसिकली क्या-क्या चीजें पढ़नी है वो बताऊंगा मैं। कॉजेटिव एजेंट वगैरह है, रोल ऑफ फार्मासिस्ट है, ठीक है ना, एपिडेमियोलॉजी वगैरह है, गिनी चुनी 3-4 चीजें पढ़नी है हमें। तो लेक्चर थोड़ा सा लंबा होगा, ठीक है। एक बार में देखना चाहते हो तो पानी की बोतल लेके बैठो, कॉपी पेन लेके बैठो, ठीक है। और टुकड़ों में देखना चाहते हो तो, तो फिर कोई बात ही नहीं है। वैसे मैं प्रीफर यही करूंगा आप पांच-पांच करके कवर करें, देख लो एक बार में सारे, लेकिन याद करने के लिए पांच-पांच करके पढ़ें तो आपको याद करने में आसानी रहेगी। सिंपल चैप्टर है, कोई टफ नहीं है, बट लर्न करना है। क्लियर है? चलें, यहां पे आप लोग सारी चीजें जानते हो, ठीक है, कुछ ज्यादा वैसी चीजें नहीं है, तो स्टार्ट करें, आ जाओ। तो respiratory infection ये हमारा क्या है, डिजीज है, और डिजीज किस टाइप का है, ये communicable disease है, ठीक है ना। Communicable disease क्या होती है, हेडिंग है हमारे पास communicable disease के अंदर ही सारी चीजें आती हैं। Communicable disease होती हैं जो एक से दूसरे को फैल जाती हैं, हाथ छूने से, किसी ने छींक दिया, छींकों की बूंदें गिर गई किसी के ऊपर तो उसको हो गया, तो ये communicable disease होती है, वेरी सिंपल, ठीक है। तो क्या कह रहा है ये, कह रहा है communicable disease is any disease, communicable disease कोई भी वो डिजीज है that passes, जो पास होती है बिटवीन पीपल और एनिमल, यानी कि लोगों से लोगों में या जानवर से लोगों में या लोगों से जानवर में, है ना, जो पास हो जा रही है, ट्रांसफर हो जा रही है, ठीक है। People sometime refer to communicable disease as infectious disease, ठीक है ना। इसी communicable disease को हम लोग कई बार इन्फेक्शियस डिजीज भी कह देते हैं, ध्यान रखेंगे, या हम लोग इसको कई बार ट्रांसमिसिबल, तो हिंदी का ट्रांसमिसिबल का शब्द का मतलब, सॉरी, हिंदी में इसका मतलब होता है जो ट्रांसमिट हो जाए एक से दूसरे में। क्लियर होगी बातें? तो सिंपल भाषा में समझेंगे, जो एक से दूसरे में फैल जाए। अब जैसे सपोज किसी को डायबिटीज है या किसी को कैंसर है, ठीक है ना, तो डायबिटीज वाला पेशेंट है या कैंसर वाला पेशेंट है, उसके साथ आप जैसे मर्जी रहें, खाएं पिएं, कुछ भी करें, वो आपके ऊपर छींक दे, ठीक है, कुछ भी कर ले, उसका ब्लड आपके ब्लड में आ जाए, आपको बीमारी नहीं होगी डायबिटीज या कैंसर। बात समझ में आ रही है ना? तो ऐसी बीमारियां जो दूसरों को नहीं फैलती हैं वो नॉन कम्युनिकेबल हो गई। क्लियर हो गया? तो अभी हम थोड़ा डिजीज को डिटेल में समझ लें थोड़ा सा कि डिजीज क्या है। डिजीज को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। एक होती है कॉन्जेनिटल डिजीज, जैसे कि हीमोफीलिया या कलर ब्लाइंडनेस। कॉन्जेनिटल का मतलब हो गया पैदाइशी, जन्म से ही जो है। और एक होती है एक्वायर्ड, जो पैदा होने के बाद हमने एक्वायर कर ली, प्राप्त कर ली, ठीक है। एक्वायर्ड डिजीज जो हम लोग प्राप्त करते हैं वो दो टाइप की होती हैं। एक होती है कम्युनिकेबल जो हम लोग पढ़ेंगे, और एक होती है नॉन कम्युनिकेबल।
तो कम्युनिकेबल में को भी हमने दो कैटेगरी में तोड़ा हुआ है, कंटेजियस और नॉन कंटेजियस। अब communicable disease कंटेजियस जैसे कि स्मॉल पॉक्स, रिंग वॉर्म, खाज खुजली है, किसी को छू जाए तो दूसरे को भी हो जाती है। नॉन कंटेजियस लेकिन इन्फेक्शन कम्युनिकेबल है, मलेरिया या tuberculosis, ये कैसी है, नॉन कंटेजियस है, ठीक है। तो communicable disease या इन्फेक्शियस डिजीज की दो कैटेगरी आ गई, कंटेजियस और नॉन कंटेजियस। नॉन कम्युनिकेबल में तो जैसे डीजनरेटिव और ऑर्गेनिक डिजीज, जैसे हार्ट डिजीज है या नेफ्राइटिस है, किडनी की प्रॉब्लम वगैरह है, ठीक है। डेफिशिएंसी डिजीज आ गया जैसे कि स्कर्वी, रिकेट्स, एनीमिया, खून की कमी होना, है ना, पैरों में विटामिन डी की कमी होना, ये सब नॉन कम्युनिकेबल है। एलर्जी है किसी को या किसी को कैंसर है, ये सब क्या है, नॉन कम्युनिकेबल है। बात समझ में आ रही है? तो देखो नॉन कंटेजियस जैसे कि मलेरिया हमें पता है, अच्छा स्मॉल पॉक्स है यानी किसी को माता निकल के आ जाती है या खुजली होती है, उसको खुजली वाली जगह पर हमने टच कर दिया तो हमको खुजली हो जाती है। लेकिन मलेरिया या tuberculosis ऐसा है, अगर हमने उस इंसान को छुआ है तो छूने से नहीं फैलेगी। क्लियर होगी बात? ओके। अब इसी को अगर लिखना चाहें आप लोग, ठीक है, थोड़ा सा कि डिजीज के बारे में किस तरह से लिखेंगे, तो अगर हम बात करें बेस्ड ऑन कॉजेटिव एजेंट कि आखिरकार उस बीमारी के लिए कौन सा एजेंट जिम्मेदार है, कौन उसे कॉज कर रहा है, तो उसके हिसाब से हम इसे चार पार्ट में, छह पार्ट में तोड़ सकते हैं। बैक्टीरिया से होने वाली बीमारियां, वायरस से होने वाली, प्रोटोजोन से होने वाले, प्रोटोजोआ पता है ना, प्रोटोजोन्स है ना, हमारे किंगडम में हमने पढ़ा था। Then helminthes कीड़े जो होते हैं, रिकेट्सिया या स्पायरोकिटल डिजीज। तो डिपेंड करता है कौन सा जो हमारे पास एजेंट है, जैसे बैक्टीरिया, वायरस, कौन रिस्पॉन्सिबल बीमारी के लिए, उसके आधार पे हम लोग इसको क्या कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं। बैक्टीरिया के याद रखेंगे diphtheria, टिटनेस, टाइफाइड, कॉलेरा, है ना। वायरल में क्या आ जाएगा, mumps, measles, polio, small pox, chicken pox, rabies. Protozoan की बात करें तो मलेरिया, अमीबिया, काला आजार, sleeping sickness, helminthes, taeniasis, ascariasis, filariasis, trichinosis, liver, ये तमाम चीजें हैं। Rickettsia, typhus fever, trench fever. तो किस कीटाणु या जीवाणु की वजह से प्रॉब्लम हो रही है उसके आधार पर कर सकते हैं। और अगर हम बात करें बेस्ड ऑन ट्रांसमिशन मोड, तो हम बीमारियों को तीन कैटेगरी में बांट सकते हैं। Contagious disease, the healthy person gets infected by physical contact, यानी किसी को छू भर लेगा वो अगर, और छूने से अगर बीमारी फैल रही है तो क्या है अपने पास, कॉन्टेजियस, जैसे कि अभी देखा था हम लोगों ने, क्या था, covid 19 था अपना, ठीक है। Example measles, chicken pox, small pox, STD, leprosy. Non contagious, जहां पर एक healthy person gets infected on coming in contact with infected food और वाटर। इंसान से टच होने से उसको दिक्कत नहीं आती है, लेकिन कंटेमिनेटेड फूड और वाटर या एयर ऐसी जगह पर चला जाता है तो उसे प्रॉब्लम हो जाएगी।
कॉलेरा है, टाइफाइड है, टीबी है। टीबी वाले इंसान को छुओ दिक्कत नहीं, लेकिन टीबी वाले इंसान अगर छींक देता है तो हवा में उसके कीटाणु रह जाते हैं और उस हवा से जब गुजरता हुआ कोई आदमी इनहेल कर लेगा, सूंघ लेगा उस उतने एरिया को हवा का, तो वहां पे क्या है, कुछ देर के लिए बैक्टीरिया रह जाते हैं हवा में, तो वो उसकी बॉडी में चले जाते हैं। यानी कि कॉन्टेजियस अगर डायरेक्ट छुआ जाए इंसान को, बीमारी हो जाए तो कॉन्टेजियस, ठीक है, छूने से ना हो तो नॉन कंटेजियस। और sometimes the microbe gets injected into the body of human being by vector, host और carrier such as mosquito, rats etcetera. Example malaria, dengue या प्लेग। कई बार क्या होता है कि तीसरी कैटेगरी क्या आती है, वेक्टर, यानी कि ना तो कॉन्टेजियस और ना नॉन कॉन्टेजियस। ये आ गया कि किसी तीसरे के थ्रू, जैसे कि हम मलेरिया मच्छर के काटने से होता है, तो वेक्टर वहां पे क्या है, एक वेक्टर की हेल्प से जा रहा है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं एक तरह से ये भी हम लोग कहीं ना कहीं नॉन कंटेजियस में डाल सकते हैं कि छूने से मलेरिया नहीं फैलता है, ठीक है। तो इसको भी हम लोग नॉन कॉन्टेजियस में डाल सकते हैं, बट यहाँ पर हमें एक वेक्टर की जरूरत पड़ती है। इस बात को मार्क करेंगे, वन मार्क्स क्वेश्चन में क्वेश्चन आ सकता है कि जो मलेरिया है उसको कंटेजियस है, नॉन कंटेजियस है, या उसको स्प्रेड होने के लिए, फैलने के लिए वेक्टर की जरूरत पड़ती है। बात समझ में आ रही है, क्लियर है? तो यहाँ पे बेटा एग्जाम्पल्स बहुत सारे हैं। अब हम अपना स्टार्ट करते हैं। तो डिजीज के बारे में कॉमन चीज समझ में आ गई, कॉन्टेजियस, नॉन कॉन्टेजियस, इन्फेक्शियस क्या होती हैं, क्या नहीं होती हैं। अब हम लोग बात कर लेते हैं respiratory infections, यानी कि ऐसी बीमारियां जो हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम, नाक से लेकर के लंग्स के आखिरी एल्वोलाई तक, उनको जब प्रभावित करेगा, उनको अफेक्ट करता है, ठीक है ना, तो वो इन्फेक्शंस क्या कहलाते हैं, respiratory infections कहलाते हैं, ठीक है ना। सबसे पहले शुरुआत करें, हम सबको पता है chickenpox, जिसे हम बोलते हैं छोटी माता के नाम से जाना जाता है। इस तरह से दाने निकल आते हैं, दानों के अंदर देख रहे हो ये सफेद सफेद, दानों के अंदर सफेद सफेद पानी जैसा भर जाता है। तो हम सबने देखी है माता, कभी ना कभी हुआ भी होगा chickenpox आप लोगों को। तो पहला रेस्पिरेटरी इन्फेक्ट, इन्फेक्शन क्या है हमारे पास, chickenpox. कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म कौन है, वेरीसेला chickenpox, है ना। chickenpox को वेरीसेला भी कहते हैं बेटा, वन मार्क्स के लिए एमसीक्यू लिए मार्क करेंगे। वेरीसेला chickenpox कहा जाता है। Is an acute infectious disease. Acute और क्रोनिक का टर्म क्लियर है आप लोगों को? अरे हाँ ना बोलो, क्रोनिक और एक्यूट, भैया पढ़ाई वढ़ाई हो रही है। एक्यूट होता है तीव्र और क्रोनिक होती है बहुत लंबे समय तक चलती रहती बीमारी, है ना, उसे क्रोनिक कहा जाता है। इसमें एकदम जकड़ लेता है सब कुछ, बुखार उखार आ जाता है। तो एक्यूट इन्फेक्शियस डिजीज है ये, कॉज्ड बाय कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म में ये पक्का याद रखना है, varicella zoster virus VZV which is a DNA virus. अच्छा, आप फोकस कहां करेंगे, ये वेरीसेला जोस्टर वायरस, क्वेश्चन वन मार्क्स का यहां से उठ के आएगा। अब ये वायरस, इसके अंदर डीएनए मौजूद होता है, हम सबको पता है वायरस के अंदर डीएनए और आरएनए दोनों हो सकते हैं। ये वाला वायरस के अंदर क्या मौजूद है? डीएनए है, that is a member of herpes virus group. ये किस ग्रुप का मेंबर है? Herpes virus group. तो ये थोड़ा सा कॉजेटिव एजेंट के बारे में पूरी फुल इंफॉर्मेशन, फुल इंफॉर्मेशन अगर आप याद नहीं रखना चाहते हैं तो आप केवल कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म को याद रखेंगे। Chickenpox is usually acquired by the inhalation of airborne respiratory droplets from an infected host. तो क्या कह रहा है जनरली, ध्यान से समझेंगे, chickenpox is acquired, ये लाइनें बार बार आएंगी, मैं बार बार रिपीट नहीं करूंगा, यही समझ लो। Chickenpox is usually acquired, acquired मतलब प्राप्त की जाती हैं, बाय इनहेलेशन। इनहेलेशन मतलब जब हम सूंघते हैं, that is called inhalation of airborne, हवा से पैदा होने वाला रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट। किसने छींक दिया, खांसी आ गई, तो बहुत छोटे छोटे कण जो होते हैं हमारे उसके खांसी के छींकने की वजह से जो लिक्विड ड्रॉपलेट होते हैं वो हवा में रह जाते हैं, बहुत महीन वाले, ठीक है ना। अब जब वो हवा में है तो कोई इंसान जब गुजरता है यहाँ से और सांस ले रहा है तो वो ड्रॉपलेट उसके नाक के थ्रू होते हुए लंग्स में चले जाते हैं, ठीक है ना। तो कहां से हो रहा है? ड्रॉपलेट। ड्रॉपलेट्स का मतलब समझ जाना, कहीं पर बहुत जगह इस्तेमाल होगा। ड्रॉपलेट्स का मतलब क्या? ड्रॉपलेट मतलब क्या? कोई छींक दे तुम्हारे ऊपर तो छींटे आती हैं जो, उसी को ड्रॉपलेट्स कहते हैं, ठीक है, समझ गया ड्रॉपलेट्स। तो जब भी बोला जाएगा ड्रॉपलेट या एक वर्ड बार बार आएगा बेटा समझ लो, मैं बार बार रिपीट नहीं करूंगा, ड्रॉपलेट इंफेक्शन या droplet spread by droplet method, droplet method. जब कोई चीज ड्रॉपलेट, ड्रॉपलेट मेथड से स्प्रेड होगी, इसका मतलब क्या, आपने छींका है या खांसा है तो जो छींटे हैं उसकी हवा में रह गई हैं और दूसरा आदमी जब वहां से गुजरा है तो उसने उसको ले लिया, that is called droplet method, ठीक है ना। तो जब ड्रॉपलेट्स कोई छींक देगा इन्फेक्टेड होस्ट जिसको बीमारी है, तो उससे एक हेल्दी इंसान उसको क्या करता है, इनहेल कर लेगा उस एयर को, तो उसको भी हो जाता है। सिंपल सी कहानी। अब बेटा एक चीज ध्यान रखना, यहां पर मैं तुम लोगों को पहले बता दूं, अगर क्वेश्चन डायरेक्ट आता है कि भैया chickenpox की एपिडेमियोलॉजी बताओ, क्या बताओ, एपिडेमियोलॉजी, तो आप एपिडेमियोलॉजी में पहला पॉइंट ये डालेंगे कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म, ये एपिडेमियोलॉजी के अंदर ही आता है। बात क्लियर हो गई? क्लियर है बातें? तो एपिडेमियोलॉजी में अब लिखना क्या क्या है, वैसे बेसिकली इसमें लिखना क्या होता है कि ऑकरेंस, ठीक है ना, किस अगर ऑकरेंस पता है तो अच्छी बात है कि एंडेमिक है कि एपिडेमिक है, ठीक है, सारी बातें हम डिस्कस कर चुके हैं। ऑकरेंस इसका बोथ, ये एंडेमिक और एपिडेमिक दोनों तरीके से ऑकर होता है। रिजर्वायर ह्यूमन, किसके अंदर ये होता है, भंडार कहां लगता है इसका जाकर के, इंसानों को अफेक्ट कर रहा है। एजेंट वेरिसेला जॉस्टर, ठीक है, एजेंट देखो यहां पे आ गया वेरिसेला जॉस्टर। एज, किस एज ग्रुप के, तो ये age below the age of ten year, दस साल से नीचे वाले बच्चों को ज्यादा अफेक्ट करता है। अगर किसी बड़े को हो जाती है ये माता तो हालत बहुत गंभीर हो जाती है फिर, ठीक है। इंक्यूबेशन पीरियड, इंक्यूबेशन पीरियड हम लोग समझ चुके हैं क्या होता है इंक्यूबेशन पीरियड।
ठीक है ना। इन्फेक्शन से लेकर के सिम्टम आने तक का जो टाइम रहता है इंक्यूबेशन पीरियड, यानी 14 से 16 दिन लग जाते हैं। आज मेरे को अगर कहीं से बीमारी लग गई है तो 14 दिन तक सिम्टम्स नहीं आएंगे, फिर सिम्टम्स आ जाते हैं, वो इंक्यूबेशन पीरियड। तो ये सारे टर्म्स एपिडेमियोलॉजी में क्लियर किए हैं मैंने, तो ये अब बार बार रिपीट नहीं करूंगा, बस अब समझा दिया, अब फटाफट इसको आगे बोलता चलूंगा मैं। ट्रांसमिशन, फैलता कैसे है? ट्रांसमिशन का मतलब लिख लो, फैलता कैसे है, कैसे एक इंसान से दूसरे इंसान में फैलेगा, पर्सन टू पर्सन फैल जाएगा, ठीक है ना। रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट सिक्रेशन, यानी कि रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट जो हमारी सांस नली का सिक्रेशन, सिक्रेशन कैसे बाहर आता है, जो अंदर का लिक्विड या म्यूकस है, जब हम छींकते हैं खांसते हैं तो अंदर की चीज खांसी से बाहर आ जाती है, है ना, जो बूंदे वगैरह होती हैं। Direct contact with lesions, lesions मतलब होते हैं जो इसके ये जख्म है ना, ये इनसे अगर आपने डायरेक्ट टच कर दिया इस तरीके से तो आपको भी हो जाएगा ये डायरेक्ट टच करने पर। तो तीन तरीके हैं इसके, ओके। अब हम बात करें इसका टेम्पोरल पैटर्न, जो इसके फैलने की प्रक्रिया है इन टेम्परेट एरियाज। अब टेम्परेट बेटा पता है जो अक्षांश और देशांतर रेखाएं होते हैं, जैसे टेम्परेट और वो होती हैं, एक टेम्परेट क्लाइमेट होता है, जैसे कि नॉर्मल टेम्परेट की बात करें हम लोग जो इंडिया में जो हमारा ये नॉर्थ वाला पार्ट है, ठीक है, तो वो टेम्परेट क्लाइमेट कहलाता है, ठीक है। जैसे एक तो ये पो, ये तो हो गया इक्वेटर, ठीक है, ये वाला होता है टेम्परेट, ये इधर आ गया पोल्स। तो अर्थ के हिसाब से जो जो हिस्सा, जो जो लोग इस टेम्परेट हिस्से में पाए जाते हैं वहां का क्लाइमेट कैसा होता है, टेम्परेट क्लाइमेट होता है। वो उस हिस्से को टेम्परेट कहा गया, जैसे इसको पोल कहा गया है, इसको इक्वेटर कहा गया है, तो यहां वाला हिस्सा जो है वो क्या है, टेम्परेट है, ठीक है। तो जो टेम्परेट एरियाज हैं वहां पे डिस्टिंक्ट सीजनल फ्लक्चुएशन, वहां पे अलग अलग मतलब सीजन के हिसाब से फ्लक्चुएशन होता रहता है, कभी कम कभी ज्यादा, हर सीजन का। With the highest incidence occurring in winter and early spring. सबसे ज्यादा कब फैलता है ये? विंटर में और स्प्रिंग की शुरुआत में, जो वसंत ऋतु है अपनी spring. In the United State की बात करें, incidence is highest between March and May. United States में मार्च से मई के बीच में chickenpox बहुत ज्यादा फैल जाता है। लोएस्ट बिटवीन सितंबर से नवंबर, सितंबर से नवंबर के बीच में ये लोएस्ट रहता है। Herpes zoster has no seasonal variation and occur throughout the year, ठीक है ना। अगर हम हर्पीज जॉस्टर की बात करें, ये जैसे वेरिसेला जॉस्टर था, अगर हर्पीज जॉस्टर होगा तो सीजन का कोई फर्क नहीं पड़ता, वो पूरे साल फैलता ही रहता है, मतलब होता रहेगा एक से दूसरे में अगर रोका नहीं गया तो। तो टेम्पोरल पैटर्न मतलब इसके फैलने की प्रक्रिया, किन सीजन्स में फैलता है ये और किन सीजन में ज्यादा एक्टिव हो जाता है। कई सारी चीजें होती हैं एक्चुअली, सीजन का फर्क क्या पड़ता है, अब आप लोग के दिमाग में आ रहा होगा सर सीजन का क्या फर्क पड़ रहा है, तो बेटा हर सीजन का अलग फर्क होता है, हर सीजन का टेम्परेचर अलग है, हर सीजन में ह्यूमिडिटी अलग है। तो कुछ खास टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी ठीक है ना, उनके ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होती हैं। तो उन सीजन्स में कुछ खास चीज़ें अगर किसी खास सीजन में फैल रही हैं तो वो जो सीजन है उसका जो टेम्परेचर है, उसकी जो ह्यूमिडिटी है, उस समय जो इन्वायरमेंट है, वो उनके पनपने के लिए बहुत ही ज़्यादा क्या होता है, एक तरह से कहते हैं, उसे कहते हैं सुविधाजनक होता है, ठीक है, उनके लिए बहुत ज़्यादा फेवरेबल होता है। बात क्लियर हो गई, ठीक है ना। तो अब एपिडेमियोलॉजी में बेटा जितने पॉइंट्स ये हैं, कुछ आपके अपने दिमाग से आ जाएं एपिडेमियोलॉजी में, शुरुआत मतलब ये पॉइंट तो देना ही है, इसका अंत नहीं है एपिडेमियोलॉजी का, आप जितना चाहे उतना दे सकते हैं एक्स्ट्रा, बट ये चीजें मेन मेन देनी है, जैसे age, agent, reservoir, incubation period, transmission, ये आपको एक दो तीन से चार चीजें आपको देनी देनी है। टेम्पोरल पार्ट अगर आपको पता है तो अच्छी बात है। क्लिनिकल प्रेजेंटेशन, किन किन चीजों से पता चलता है कि भाई हो गया है। The manifestation मतलब, मैनिफेस्टेशन मतलब भूल गए, याद है, clinical manifestation, clinical presentation. Manifestation मतलब किस रूप में दिख रहा है वो। The manifestation is more severe in adult, अगर किसी बड़े को हो जाता है तो उसके जो मैनिफेस्टेशन है, उसके जो लक्षण है बहुत ही ज्यादा खतरनाक होते हैं। Immuno compromised and pregnant women, ठीक है ना। आ, ये कह रहा है कि उन अडल्ट्स के अंदर बहुत ज्यादा सीवियर कंडीशंस होती है, ठीक है, लाइन थोड़ी सी ट्विस्ट हो गई, जो इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड होते हैं, यानी कि जिनका इम्यून सिस्टम वीक होता है, और जो प्रेग्नेंट वुमेन है अगर उनको हो गया तो बहुत ही ज्यादा खतरनाक तरीके से होता है। The disease began with vesicular eruption often on mucosal surface. Vesicular eruption, eruption मतलब कोई चीज उभरना, तो वेसिकुलर मतलब है ना हल्के हल्के फपोले से पड़ने लगते हैं इस टाइप से शरीर के ऊपर। तो डिजीज की शुरुआत कहां से होती है, फपोले पड़ रहे हैं, वेसिकुलर एरप्शन कहा जाता है। ऑफन अक्सर ऑन म्यूकोसल सरफेस, जो म्यूकोसा होती है, मुंह वगैरह है या म्यूकोसल सरफेस है। Then disseminate, उसके बाद क्या, डिसेमिनेट मतलब फैल जाती है ऑन सेंट्रीपिटल डिस्ट्रीब्यूशन, डेंसर और ट्रंक, सेंट्रीपिटल सेंटर से बाहर की तरफ, तो पेट की तरफ ज्यादा पाया जाता है। डेंस बहुत घने होते हैं ट्रंक में, एंड स्पार्स ऑन एक्सट्रीमिटीज, और जो हाथ की ये सब चीजें होंगी ना यहाँ पे हल्के हल्के दिखाई पड़ेंगे, लेकिन ये जो सेंटर वाला हिस्सा हमारा नाभि के आसपास, यहाँ बहुत सारे दिखाई पड़ते हैं, ठीक है। New lesions occur every two to four days and with each crop fever is associated. जो नए छाले पड़ेंगे, फपोले पड़ेंगे, वो हर दो से चार दिन में बनते हैं, और हर क्रॉप, क्रॉप मतलब हर बार जो नए फपोले पड़ेंगे उसके साथ फीवर आएगा आएगा आपको। The rash progress from pink macule, शुरुआत में जो रैश होता है, दाना होता है, वो कैसा होता है, पिंक होता है, मैक्यूल्स दाने के लिए कहा गया, टू वेसिकल टू पेस्ट्यूल्स, ठीक है, मैक्यूल से वेसिकल, वेसिकल से पेस्ट्यूल्स। एक्चुअल में जो दाना शुरुआत में जैसा होता है ना, गांठ जैसा दाना होता है, फिर थोड़ा सा उसके अंदर फफोलापन पड़ेगा, मतलब हल्का सा अंदर क्या है पानी जैसा आना स्टार्ट करेगा, फिर वो पीले पीले से पड़ जाते हैं, सफेद पड़ जाते हैं सॉरी इसमें। तो जैसे जैसे उसकी ग्रोथ होती जा रही है तो मैक्यूल्स वेसिकल टू पेस्ट्यूल्स, ये उसकी क्या है ग्रोथ का पैटर्न है। Within 24 hour all stages of evolution appear at the same time, ये सारे एक साथ ही मतलब एक ही बार में हो जाते हैं, ये नहीं कि एक अभी हो रहा है एक बाद में होगा। मैक्यूल्स, उसके बाद वेसिकल और फिर पेस्ट्यूल्स, ठीक है, ये मार्क कर लेंगे। पिंक मैक्यूल से फिर ये पेस्ट्यूल तक बदल जाते हैं। अडल्ट, जो अडल्ट हैं, प्रेग्नेंट हैं या immuno compromised at an increase incidence of visceral complication like pneumonitis, hepatitis and encephalitis. ठीक है, जो अडल्ट है या प्रेग्नेंट है जिनका इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड है, उनका क्या होता है, उनके अंदर एक इंक्रीज इंसिडेंस, उनके अंदर क्या पाया गया है, विजरल कॉम्प्लिकेशंस। विजरल मतलब बॉडी के अंदर के पार्ट्स अफेक्ट हो जाते हैं, ठीक है, जैसे न्यूमोनाइटिस लंग्स अफेक्ट कर जाएगा, हेपेटाइटिस है ना लिवर अफेक्ट कर जाएगा, या इंसेफेलाइटिस ब्रेन तक डैमेज हो सकता है। तो अडल्ट में हुआ या प्रेग्नेंट वुमेन में होता है या इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड किसी के अंदर कोई इंसान है जिसका इम्यून सिस्टम वीक है, उनको अगर ये होता है तो उनके अंदर फिर हमको न्यूमोनिया, हेपेटाइटिस और इंसेफेलाइटिस भी देखने को मिल जाएगा। ये वायरस इतना खतरनाक है। Sign of chicken pox usually happen in the following order. किस तरह से देखने को मिलता है? शुरुआत में फीवर आएगा, थकान लगेगा, सरदर्द होगा, पेट में दर्द होगा, at last for one to two days, एक से दो दिन के लिए। फिर स्किन में रैश पड़ेंगे, that is very itchy and looks like a many small blister, छोटे छोटे छालों की तरह दिखाई पड़ेंगे और काफी खुजली होती है। बम्प्स फिल्ड विद लिक्विड, फिर जो छाले पड़े हैं वो बाहर आए हैं, उनके अंदर पानी भर जाएगा, that look like a milky water, है ना, सफेद सफेद सा रहता है, कहीं माता अगर देखी हो। Scabs after the blisters break, जब वो छाला फूट जाता है तो स्कैब है ना, हल्का सा खुजली जैसा रहेगा वहां पे और एक दाग सा पड़ जाएगा। स्किन डेट लुक ब्लॉची, उसके बाद स्किन जो है ब्लॉची, ब्लॉची का मतलब एक तरह से वही होगा, बहुत सारे ना धब्बेदार दिखने लगती है। स्पॉट्स that fade away, फिर फाइनली जो स्पॉट दाग होते हैं वो फेड मतलब हल्के पड़ना स्टार्ट हो जाते हैं। तो इस सीक्वेंस में हमारे पास क्या है, हमको देखने को मिलता है जब माता होती है। बात समझ में आ रही है? तो बेटा देखो ये यहां से लेके यहां तक क्लिनिकल प्रेजेंटेशन हो गया। अब इसके अंदर जितने पॉइंट्स आपको इजीली याद हो जाएं वो आप याद रखेंगे। कुछ बच्चे ऊपर नहीं, नहीं लिखना चाहते हैं तो यहां से साइन सिम्टम्स पूरा लिखेंगे। तो यहां पर केवल क्या है, बीमारी, और बीमारी को अगर किस कुछ लोगों ने लाइव देख रखी बीमारी तो उसके लिए याद करना बहुत आसान है, और नहीं देख रखा तो यहां बेटा फिर चीजों को आपको थोड़ा सा लर्न करना है। अब रोल ऑफ फार्मासिस्ट बेटा यहां पे याद कर लो कि यही चार नहीं है, रोल ऑफ फार्मासिस्ट बहुत सारे होते हैं। मैं जैसे एक उदाहरण देता हूं, रोल ऑफ फार्मासिस्ट क्या है। रोल, पहला रोल क्या हो गया, पब्लिक को कंसल्ट करेगा, बीमारी के बारे में बताएगा कि हाँ ऐसे ऐसा फैला हुआ है, आप बच के रहिए। दूसरा, अगर कोई वैक्सीनेशन है, ये जो पॉइंट बोल रहा हूं यही लिख के आने एग्जाम में, ये मत सोचना मैंने बोल दिया। ये वैक्सीनेशन अवेलेबल है तो लोगों को जागरूक करेगा, भैया वैक्सीनेशन लगवा लो, ठीक है। तीसरा क्या है, लोगों को बोलेगा भैया जिसको हो गया उसे अलग करके रखो, आइसोलेट रहो और उससे आप खुद भी जितना दूरी हो सके दूरी बना के रखो, क्योंकि फैलता है ये। तीसरा, हाइजीन मेंटेन करें, आसपास का एरिया साफ सुथरा रखें जिससे कि एक से दूसरे को ना फैलें। तो ये कुछ बड़े कॉमन सी चीजें हैं जो आप खुद से मन से बना के भी लिखना चाहेंगे तो लिख सकते हैं। तो इसमें जो ये वाला पॉइंट है ना, रोल ऑफ फार्मासिस्ट, ये मैंने हर किसी में दे दिया है वैसे, लेकिन आप चाहें तो इसको मन से बना के लिख सकते हैं। सात आठ दस पॉइंट खुद मन से बना के लिख लें, उसी को याद कर लें, वो सभी में, सभी में लिख दो, ठीक है। ऐसा नहीं कि हर किसी में आपको अलग अलग पॉइंट लिखना है। देखो, instruct the infected person to isolate, कि अलग रख रहना है आपको, हफ्ते भर तक के लिए अलग रहना है। Patient isolate until all lesions crusted, patient को तब तक आइसोलेट रखो। अब ये फार्मासिस्ट बता रहा है कि पेशेंट को तब तक अलग रखना है जब तक कि जितने भी जख्म है वो क्रस्टेड, फूट ना जाए और सूख ना जाए, जितने भी उसके छाले पड़े हैं वो फूट ना जाए, सूख ना जाए। यूज ग्लव्स, अगर आप उसका केयर कर रहे हैं, बॉडी को छू रहे हैं तो दस्तानों का इस्तेमाल करें। अब ये, ये सब में आप ले सकते हो, जितना भी इन्फेक्शियस डिजीज है सब में ये कॉमन बातें हैं। Instruct the family to disinfect the article contaminated by nasal and throat discharge. अगर पेशेंट अब पता चला है कि उसको इन्फेक्शन हो गया, लेकिन उससे पहले नॉर्मली घूम फिर रहा था और वो खांस रहा था हर जगह, तो चीजें इन्फेक्टेड हो गई हैं, तो उनको वॉश करें proper. Give varicella zoster vaccine within 72 hour of exposure for prevention. अगर लगता है कि आप, अ, chickenpox वाले इंसान से मिलके आए हैं तो 72 घंटे के अंदर जो वैक्सीन है उसको आप ले लें। तो यही चीज, चीजें हैं, ये सब में बोल सकते हो आप, कॉमन चीजें हैं ये, थोड़ा सा समझ लोगे तो कॉमन हो गया। बात समझ में आ गई। तो पहला वाला मैंने जो कितने पॉइंट हो गए आपके, अब मैं आपको एक बार फिर से वो करवा देता हूं। देखो जब क्वेश्चन आएगा आपके पास तो क्वेश्चन आपके पास यही आएगा, जैसे आगे chickenpox. हमारे कोर्स में कुछ चीजें हैं, आपको कॉजेटिव एजेंट बताना है पहला पॉइंट, एपिडेमियोलॉजी बतानी है दूसरा पॉइंट, ठीक है, फिर आपको क्लिनिकल प्रेजेंटेशन बताना है तीसरा पॉइंट, और चौथे में आपको बताना है रोल ऑफ फार्मासिस्ट। यही चार पॉइंट जो है बेटा वो अपने क्या है, सिलेबस में है। बात समझ में आ रही है? अगर आप सिलेबस उठाएंगे और सिलेबस देखेंगे जो पीसीआई के द्वारा है, ये मेरे पास, मेरे हाथ में पीसीआई का सिलेबस है, तो यहाँ आप जब पढ़ेंगे causative agent, epidemiology, clinical presentation, role of pharmacist in educating the public and prevention of the following communicable disease, इससे ज्यादा कोई चीज हमारे सिलेबस में नहीं है। पढ़ने को हम इसके अंदर बहुत सारी चीजें पढ़ सकते हैं। क्लियर होगी बातें? अब मैं आगे के टॉपिक फटाफट करूंगा क्योंकि यही सब चीजें उसमें रिपीट होने वाली हैं, सेम सेम सी रहेंगी। अब measles जिसको हम खसरा बोलते हैं, ठीक है ना, यहां पर देख रहे हो धप्पे जैसे पड़ रहे हैं, उतना क्लियर पिक्चर नहीं है, तो वो वाली चीज कंडीशन नहीं आती है, अ, chickenpox वाली। यहाँ पे थोड़ा सा क्या धब्बे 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 चारों तरफ से ऐसे पड़ रहे हैं, वहां कंडीशन अलग थी, वहां पे अंदर पानी आनी से भर रहा था, यहाँ पे ऐसी कंडीशन नहीं आएगी, ठीक है। इसको हम लोग ऑल्सो कॉल्ड रुबियोला, बेटा rubella नहीं है ये, रुबियोला है, ये ध्यान रखेंगे, रुबियोला not rubella.
मॉर्बिलाई और रेड measles भी कह देते हैं। एक्यूट है, हाईली इंफेक्शियस है, वायरल डिजीज है, याद रखें कैसा है ये वायरल। chickenpox भी कैसा था, वायरल। कैरेक्टराइज्ड बाय फीवर आता है, small red spot on entire body, spot धप्पे से पड़ते हैं लाल लाल, ठीक है। Measles is highly contagious, बहुत ही ज्यादा कंटेजियस है, छूने भर से फैल जाएगी। 90% percent of the healthy individual who not been immunized against this disease, 90% ऐसे लोग जिनको इम्यूनाइज नहीं किया गया है इस डिजीज से, है ना, 90% जो हेल्दी इंडिविजुअल है who not been immunized against this disease, इस डिजीज से उनको इम्यूनाइज नहीं किया गया है, get infected by sharing space cloth dish, और अगर वो शेयर कर रहे हैं इन्फेक्टेड पर्सन के साथ जगह, कपड़े या खाने पीने की चीजें, तो उनको हो ही जाएगा 90% लोगों को, अगर उनको इम्यूनाइजेशन नहीं हुआ, उनका वैक्सीन नहीं लगा। It mainly occur in infants and children, generally किसको इन्फेक्ट करता है ये, बच्चों को और बहुत ही छोटे बच्चों को। Common and often fatal in developing country, ज्यादातर डेवलपिंग कंट्री जैसे इंडिया है, पाकिस्तान है, ठीक है, जो डेवलपिंग कंट्री है उनमें ज्यादा ये फैला हुआ है। कॉजेटिव एजेंट आरएनए पैरामिक्सोवायरस याद करेंगे। It is a single stranded envelope RNA virus. जैसे chickenpox क्या था, डीएनए वाला था, ये कैसा है, आरएनए वायरस है और ये सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए है, ठीक है ना। It is classified as a member of genus Morbillivirus in the Paramyxoviridae family. Genus आ गई, फैमिली आ गई, तो यहाँ पे आप चाहो तो पैरामिक्सो वायरस सीधा लिख सकते हो, RNA paramyxovirus of genus Morbillivirus and family Paramyxoviridae. तो ये सारी चीजें आपकी एक ही लाइन में कवर अप हो जाएंगी। ये इसका एजेंट का नाम आपको अगर अच्छा फैमिली और ये याद नहीं है तो एटलीस्ट नाम पक्का देना है आपको, ठीक है। Epidemiology, occurrence occur throughout the world, पूरी दुनिया में होता है। रिजर्वायर ह्यूमन है। There is no known animal reservoir and and asymptomatic carrier state has not been documented. कहते हैं जैसे रिजर्वायर है, कहां पर ये रहते हैं, ये इंसानों के अंदर रहते हैं और किसी भी एनिमल के अंदर अभी तक इसको देखा नहीं गया है। और ऐसा भी कोई ह्यूमन नहीं देखा गया कि जिसके अंदर measles के वायरस हो लेकिन उसे सिम्टम्स ना आए, यानी कि जिसे हम एक तरह से कहते हैं ना क्या, कैरियर कह देते हैं, तो कैरियर वाले भी गुण यहाँ पे नहीं देखने को मिले हैं। यानी कि किसी के अंदर क्या है, आ, बहुत सारे measles के वायरस पड़े हुए हैं लेकिन उसके अंदर measles के लक्षण नहीं आ रहे, ऐसी कंडीशन नहीं है। अगर measles का वायरस है तो उसके अंदर लक्षण आएंगे, वो बीमार पड़ेगा ही पड़ेगा। सोर्स ऑफ इन्फेक्शन, एक केस ऑफ measles, कहां से फैलता है? किसी को measles है तो उसी से फैलेगा, कोई और तरीका नहीं है फैलने का, जैसे कि chickenpox, उसमें chickenpox में तो नहीं, तो ठीक है ना। टेम्पोरल पैटर्न क्या है? Peak in winter, winter spring में बहुत ज्यादा पीक रहता है, विंटर और स्प्रिंग सीजन में बहुत ज्यादा फैलता है ये। Period of infectivity four days before and four days after rash onset, जो रैश आना स्टार्ट होते हैं उससे पहले और उससे चार दिन बाद तक इसका इन्फेक्शियस पीरियड होता है, यानी कि फैलता बहुत जल्दी है, छू लोगे तो फैल जाएगा। Age, it occur in children because of passive immunity by maternal है ना, किस एज में होता है? Occurs in children because of passive immunity by maternal by antibody. अब यहाँ पर क्या है, बच्चों में होता है जनरली कि बच्चों के अंदर एक्टिव इम्यूनिटी डेवलप नहीं हो पाती है, पैसिव इम्यूनिटी होती है जो कि माँ के द्वारा, है ना, दूध के थ्रू पहुंचती है बच्चों के अंदर, तो इसीलिए बच्चों में ये ज्यादा देखने को मिलती है। बात समझ में आई? एपिडेमियोलॉजी क्या क्या चीजें देखो फिर से रिपीट हो गई, रिजर्वायर हो गया, ऑकरेंस हो गया, टेम्पोरल पैटर्न हो गया, पीरियड ऑफ इन्फेक्टिविटी हो गया, एज हो गया, सोर्स हो गया, है ना। ये कॉमन कॉमन चीजें आपको एपिडेमियोलॉजी में देनी है। न्यूट्रिशन की बात करें, क्या न्यूट्रिशन का भी कोई फर्क पड़ता है? अ माल न्यूरिश चिल्ड्रन, ऐसा बच्चा जिसके अंदर पोषण तत्वों की कमी है, प्रोटीन की कमी है, एनर्जी की कमी है, measles can very severe, तो ऐसे बच्चे को measles हो गया तो बहुत ही बुरी तरीके से होता है, मतलब पूरा फैल जाता है अच्छा खासा। And it present long period, और लंबे समय तक उसके शरीर में रहता है। Severe measles lead to weight loss, अगर measles बहुत ही सीवियर है, किसी को बहुत ही ज्यादा खतरनाक तरीके से हो गया है, तो उस बच्चे का वेट लॉस होगा। And more hazardous into malnourished children, और जो बच्चे माल न्यूरिश होते हैं, जिनके बच्चों के अंदर पोषण तत्व की कमी होती है, उनको ज्यादा नुकसान पहुंचाता है measles. इंक्यूबेशन पीरियड देखो ये भी इंपॉर्टेंट आ गया, कितना है? 10 से 14 डेज इंक्यूबेशन पीरियड होता है। मोड ऑफ ट्रांसमिशन आ गया, रेस्पिरेटरी एयरबोर्न, ठीक है ना, वही एयरबोर्न है, रेस्पिरेटरी है। Secretion from nose, throat, respiratory tract are main source of infection, यानी कि वही छींकना खांसना। तो यहाँ पे सिंपल क्या आ जाएगा, आप लिख दोगे कफिंग एंड स्नीजिंग, ठीक है ना। Virus transmitted by droplet infection, देखो आ गया ड्रॉपलेट इन्फेक्शन और ड्रॉपलेट न्यूक्लियाई और बोथ, ठीक है ना। Aerosolized droplet nuclei has been documented in closed areas. क्या कह रहा है? एरोसोलाइज्ड ड्रॉपलेट न्यूक्लियाई, यानी कि जो हमने छींक दिया है, ठीक है, एरोसॉल सुना है ना, एरोसॉल जैसे कि डियो वगैरह का रहता है, एरोसॉल पढ़ा होगा क्लास ट्वेल्थ में पढ़ा होगा। एरोसॉल्स क्या होते हैं? एयर के अंदर सॉलिड पार्टिकल से जो रह जाते हैं। तो जो एरोसॉल ड्रॉपलेट न्यूक्लियाई, जो बैक्टीरिया मतलब वायरस के जो न्यूक्लियाई होते हैं, ठीक है ना, वो क्या होते हैं, कण जो है वो एरोसॉल, पानी के छोटी छोटी बूंदें जो नाक से निकलती है छींकने पे खांसने से, वो हवा में रह जाती हैं और एक एरोसॉल बना लेंगे। जैसे कि उस टाइप से ना स्प्रे करते हैं, डियो करते हैं तो हवा से जो प्रेशर सा निकलता है बूंदे बूंदे सी, तो हम उसे एरोसॉल बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये कहाँ देखा गया है? क्लोज एरिया। क्लोज एरिया मतलब कोई बंदा ऑफिस में काम कर रहा है तो उसको ऑफिस में देखा गया है, ठीक है। एग्जाम जहां पे उनके चेकिंग होती है, डॉक्टर आता है बैठो हम चेक करें, उस एरिया में क्या पाया गया है? एरोसोलाइज्ड ड्रॉपलेट न्यूक्लियाई पाए गए। जब उसकी रिसर्च की गई कि ये लोग जहां पे होते हैं तो इनके खांसने और छींकने से एरोसोलाइज्ड ड्रॉपलेट न्यूक्लियाई वहीं पर पनप जाते हैं और उस एरिया में फिर कोई जब बंदा जाता है गुजरता है तो उनको होने की संभावना बहुत ज्यादा रहती है। For up to 2 our, अच्छा ये भी एक बात है, 2 घंटे तक रहता है ये, उसके बाद वो एरोसोल वाला जो पार्ट है वो हवा से धूप से वो क्या होता है खत्म हो जाता है, वो फिर या तो जमीन पे बैठ जाएगा, तो जमीन पे बैठ गया तो फैल जाता है इधर उधर, फिर इतनी दिक्कत नहीं है, खत्म हो जाता है एक तरह से वो, ठीक है।
A person with measles occupied the area, ठीक है ना, लगभग दो घंटे तक रहेगा जहां पर वो measles वाला पर्सन रहता है। क्लियर हुई बातें? अब measles देखो इतना खतरनाक है। In 2012 the World Health Assembly endorse the global vaccine action plan with objective to eliminate measles. उन्होंने इंडोर्स समर्थन किया ग्लोबल कि हम पूरी दुनिया में वैक्सीनेशन करेंगे measles के खिलाफ, ठीक है ना। In fourth World Health Organization region by 2015 and two regions by 2020। तो उनका जो मीटिंग हुआ उन्होंने उसको क्या किया, हम इसको बिल्कुल तरीके से खात्मा कर देंगे। तो छह रीजन थे टोटल, चार और दो, छह रीजन जहां पे इनका एक तरह से समझ लो कि मीटिंग टाइप का रहा या जिन्होंने खत्म करने की कोशिश की। तो target date for measles elimination 2020, African region में 2020 तक सोचा है, रीजन ऑफ अमेरिका में दो हज़ार, आ, 2000 तक है, साउथ ईस्ट एशिया में 2020 तक है, यूरोपियन रीजन में 2015 तक है, ठीक है ना, ईस्टर्न मेडिटेरियन रीजन में 2015 तक है, वेस्टर्न पैसिफिक रीजन में 2015 तक है। Target date for rubella, rubella को कंट्रोल करने के लिए इन्हीं रीजन में 2010, 20, 15 और 15। तो एक्चुअली क्या था, ये दो चार रीजन है डब्ल्यू एच ओ के, उसमें 2015 और दो रीजन में 2020, ये 2020 और चार रीजन में ये 2001, 2, 3, ये 2015 होना चाहिए, ठीक है ना। क्लियर है बातें? तो ये एक एपिडेमियोलॉजी के अंदर आप बात लिख सकते हैं कि डब्ल्यू एच ओ ने भी इसको जड़ से खात्मे के लिए प्रोग्राम चलाए हैं। क्लिनिकल प्रेजेंटेशन की बात करें तो वेरी सिंपल है, इसको देखो क्लिनिकल प्रेजेंटेशन में जनरली कुछ बातें आप मन से बनाकर लिख सकते हैं, जैसे कि फीवर, स्नीजिंग, नेजल डिस्चार्ज, नाक बहना, नेजल डिस्चार्ज मतलब नाक का बहना, रैशेस लाल लाल पड़ जाएंगे स्किन के ऊपर, and later phase Koplik spot in mucous membrane, है ना, जो स्पॉट से पड़ जाते हैं जिसको कि हम लोग कॉप्लिक स्पॉट्स बोलते हैं, of buccal cavity. Mucous membrane है कि जो बक्का मुंह के अंदर का जो मेम्ब्रेन है वहां पर क्या है, स्पॉट, छाले टाइप के पड़ेंगे। It spread on face, neck and then cover whole body. ये कहां से फैल, फैल रहा है? पहले चेहरे पे, फिर गर्दन पे और फिर पूरी बॉडी को। chickenpox की बात करें तो ट्रंक पे था, सेंट्रल, पहले सेंटर पे था और बहुत कम आकर के हाथ पैरों पे आता था। Symptoms high fever, sneezing, nasal discharge, नाक का बहना, छींकना, बुखार आएगा बहुत तेज, आंखें लाल पड़ जाएंगी, फोटोफोबिया, लाइट से डर लगेगा और वजन का कम होना, ये सारे क्या है इसके सिम्टम्स हैं। वेट लॉस हो जाएगा। रोल ऑफ फार्मासिस्ट अगेन वही, प्रिवेंट बाय एक्टिव इम्यूनाइजेशन, वो जागरूक करेगा कि हम इसको अगर इम्यूनाइजेशन करवा लें, है ना, तो क्या होगा, आपको measles नहीं होंगे। After rashes appear patient should isolate for a week. वो बताएगा कि अगर रैशेस आ जाते हैं पेशेंट को तो should isolate for a week, एक हफ्ते के लिए पेशेंट को सबसे अलग रखना है, अलग थलग रखना है। प्रमोट इम्यूनाइजेशन, इम्यूनाइजेशन को प्रमोट करेगा, फैलाएगा, बढ़ावा देगा, ठीक है। Recommend, recommends for the routine childhood vaccination started from 12 to 15 month of age. वो रिकमेंड करेगा कि बच्चे का वैक्सीनेशन आप कराइए, आप लेके आइए, ठीक है ना। 12 से 15 महीने के जब बच्चे हो जाते हैं तो उनका वैक्सीनेशन स्टार्ट हो जाता है और ये वैक्सीनेशन लगभग 13-14 साल तक चलता है, सब लोग कराते भी नहीं है। तो वो जागरूक करेगा कि आप लोग वैक्सीनेशन का रूटीन बना के रखिए और सारे वैक्सीन लगवाइए जिसमें इसका भी वैक्सीन होगा।
ठीक है, आ, ओके, इस, इसका जो वैक्सीन होता है वो 12 से 15 महीने की एज पे स्टार्ट होता है, ठीक है। First dose and second dose लगती है 4 से 6 साल पे। तो वो बोलेगा ये दोनों डोज आप लगवाइए जिससे कि measles ना हो। Immunization of healthy person who is in contact with the infected person within 48 days of exposure, ठीक है ना। तो कह रहा है कि अगर कोई हेल्दी पर्सन है और किसी इन्फेक्टेड पर्सन के टच में आ गया है तो 48 दिनों के भीतर आप क्या करें, इम्यूनाइजेशन कर लें जिससे कि आपको खतरा कम हो जाए। तो यही सब तरीके हैं। देखो रोल ऑफ फार्मासिस्ट फिर बताया मैंने, सिंपल है, बहुत सारी चीजें इसको मन से बना के लिख सकते हो। नेक्स्ट आता है rubella, ठीक है ना। तो देखो chickenpox, rubella और measles, तो थोड़ा सा अंतर है। जो rubella है इसको हम लोग जर्मन measles भी कहते हैं या 3 डे measles भी कहते हैं, 3 दिन का measles, ठीक है ना। तो rubella वायरस, rubella के लिए rubella वायरस है जो कि, हम्म, पॉपुलरली हम लोग इसको जर्मन measles भी कहते हैं, ठीक है। Rubella virus is the causative agent of the disease popularly known as German measles. तो rubella वायरस को हम लोग जर्मन measles भी कहते हैं। It is also known as distinctive red rash. Distinctive अलग अलग रेड रैश से पढ़ेंगे इसको। It is highly infectious virus, ये भी बहुत ज्यादा इन्फेक्शियस है, ठीक है ना, खतरनाक है, फैलता बहुत जल्दी है। कॉजेटिव एजेंट कौन है? Rubella virus. एपिडेमियोलॉजी सबसे पहला क्या है? सोर्स ऑफ इन्फेक्शन, फिर nutrition, incubation period, mode of transmission. ये कुछ बेसिक सी बातें जो आपको बतानी बतानी है। Virus of toga viridae virus family, ये फैमिली यहाँ दे दी जो कि यहाँ देनी चाहिए थी, ठीक है ना। तो जो rubella वायरस है किस फैमिली का है? Toga viridae virus family, cause measles and spread via direct contact and through air. अब बात समझ में आ गई होगी बेटा, डायरेक्ट कॉन्टैक्ट मतलब छूना और थ्रू एयर मतलब छींक दिया खांस दिया तो उसके थ्रू होना। क्लियर है? Nutrition, death occurring due to deficiency of vitamin A, people suffering from measles. तो ये बेटा 1 मार्क्स क्वेश्चन, अगर आपको measles है और आपके अंदर विटामिन ए की कमी है, किसकी कमी है? विटामिन ए की कमी है, तो आपकी डेथ हो सकती है। इंक्यूबेशन पीरियड 10 से 12 दिन रहता है इसका इंक्यूबेशन पीरियड। तो इंक्यूबेशन पीरियड उम्मीद है बेटा आप आता होगा समझ में इंक्यूबेशन पीरियड क्या है। अभी भी कुछ बच्चों को लग रहा है नहीं आ रहा तो एपिडेमियोलॉजी वाला चैप्टर देखें। मोड ऑफ चैप्टर नहीं, सॉरी, इससे पहले वाला जो लेक्चर है, ठीक है। मोड ऑफ ट्रांसमिशन सिंपल देखो क्या है, स्प्रेड थ्रू क्लोज कॉन्टैक्ट, ठीक है। तो rubella virus is highly contagious, बहुत ज्यादा कंटेजियस है, हमें पता है, communicable disease पढ़ रहे हो तो सभी के सभी कंटेजियस हैं, ये लाइन सब में लिख सकते हैं। स्प्रेड थ्रू फैलता है क्लोज कॉन्टैक्ट, क्लोज काफी पास आने से, किसी के पास में आ जाओ टच कर लोगे, विद इन्फेक्टेड और through the air via droplet. Droplet droplet बार बार आ रहा है, मैंने पहले कहा था ड्रॉपलेट इन्फेक्शन या ड्रॉपलेट मेथड बार बार वर्ड आएगा तो अब क्लियर है वो। It is also transmitted from pregnant women to foetus. तो यार भी एक कंडीशन यहाँ पे अलग से आ गई कि प्रेग्नेंट वुमेन से फीटस में ये फैलता है। तो मोड ऑफ ट्रांसमिशन में बेटा ज्यादातर क्या रहेगा, थ्रू क्लोज कॉन्टेक्ट और ड्रॉपलेट मेथड। जितना भी हम अभी पढ़ेंगे रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन में ये दोनों काम करेंगे, इन्फेक्शन का मेथड क्लोज कॉन्टेक्ट और ड्रॉपलेट मेथड। क्लियर है।
क्लिनिकल प्रेजेंटेशन की बात करें, कह रहा है sign symptom generally appear between two three week after exposure. Exposure होने के बाद दो से तीन दिन के अंदर और दो से तीन हफ्तों के अंदर साइन सिम्टम्स दिखाई देते हैं। फीवर है, रनी नोज है, सरदर्द है, इन्फ्लेम्ड एंड रेड आइज, एकदम लाल आंखें हो जाएंगी, पिंक रैशेस ऑन स्किन, गुलाबी रैशेस आएंगे और जॉइंट पेन, जोड़ों में दर्द होगा। ये इसके क्या है, सिम्टम्स हैं। क्लियर? रोल ऑफ फार्मासिस्ट क्या कहेगा भैया, बोलेगा वैक्सीन लगाओ, कौन सी लगाओ, M M R, one marks question, full form, measles mumps rubella, vaccine लगाओ। It given to children between twelve से फिफ्टीन मंथ ऑफ एज, वो बताएगा कि बारह से पंद्रह महीने के होते होते आप बच्चे को लगवा लो। एजुकेट करेगा, अब ये लाइन सब में लिख सकते हो कि एजुकेट करेगा, प्रमोट करेगा, प्रोवाइड करेगा वैक्सीनेशन। वैक्सीनेशन के लिए लोगों को एजुकेट करेगा, प्रमोट करेगा और प्रोवाइड करवाएगा लोगों को वैक्सीनेशन, है ना। ये लाइन तो सब में लिख सकते हैं हम लोग। Help develop institutional screening programme to check immunization status. भाई जिस एरिया में होता है, अगर आप लोगों को आइडिया होगा, आप जिस मोहल्ले में रह रहे हैं तो उस मोहल्ले का सारा डाटा होता है, सभासद के पास कि इतने वोट हैं, उस वोट के हिसाब से जो वहाँ पे उनका जो मोहल्ला क्लिनिक रहता है, हर जगह रहता है, क्लिनिक सा रहता है ना, स्वास्थ्य सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र रहता है, तो वो फार्मासिस्ट का काम है कि वो सबको चेक करे कि कितने बच्चे पैदा हो रहे हैं, कितनों को वैक्सीनेशन हुआ है, वो सारा रिकॉर्ड रहता है उसके पास। तो डेवलप कर सकता है इंस्टीट्यूशनल स्क्रीनिंग प्रोग्राम, या वो एक प्रोग्राम चालू कर सकता है, घर घर भेजेगा लोगों को, अपने दो कैंडिडेट मतलब अपने दो बंदे लगा लेगा और पता करवाएगा कि देखो जाके चेक करो सबको लग गया वैक्सीनेशन या नहीं लगा। Pharmacist should stay updated about current cases and symptoms. वो अपडेट रहेगा कि प्रेजेंट टाइम पे क्या चल रहा है, ऐसा नहीं बहुत ज़्यादा फैल रहा है, कितने केस आ रहे हैं, कितने केस ठीक हो रहे हैं, ये सारी इंफॉर्मेशन रखेगा। इससे क्या है, वो हेल्प कर पाएगा लोगों की, इसको फैलने से रोक पाएगा। Guide people regarding appropriate hand hygiene, अब ये लाइन सब में लिख सकते हो, हाथ अपने साफ सुफ रखें। एंड जनरल इलनेस मैनेजमेंट, और जो नॉर्मल आम बीमारियां होती हैं उसके लिए क्या करेगा, बचाव के तरीके बताएगा। प्रोवाइड एजुकेशन रिगार्डिंग कॉम्प्लिकेशंस, क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस, जटिलता आ सकती हैं बीमारी होने पर और कैसे आप उसको बचोगे या उसको कम करोगे, उनके बारे में क्या करेगा, गाइड करेगा। तो बेटा ये जो पॉइंट है इसमें एक चीज आपको याद रखनी पड़ेगी, किस बीमारी के लिए कौन सा वैक्सीन है, उसके बाद आप बाकी के पॉइंट मन से बना के लिख सकते हो। क्लियर है रोल ऑफ फार्मासिस्ट में? चले आगे। तो mumps, गलसुआ या कंठमाला, सब लोगों ने देखा होगा, गाल फूल जाता है इस टाइप से, है ना। ये ग्लैंड्स याद है, सलाइवरी ग्लैंड्स, तीन ग्लैंड्स होती हैं, पैरोटिड ग्लैंड, सबलिंगुअल ग्लैंड और सबमैंडिबुलर ग्लैंड, जो सलाइवा निकालती हैं, इन्हीं का इंफेक्शन होता है, ये, ये फूल जाती है। ओके ठीक है, आओ, it is viral infection, again viral है ये। It mainly occur in salivary glands. One marks question, mumps किसका इंफेक्शन है? सलाइवरी ग्लैंड्स, जहां से सलाइवा निकलता है, हमारा थूक निकलता है, ठीक है, जो कि हमारे कान के पास होता है ये, है ना, ये कान के पास है सारे। It causes swelling of one और both of these salivary gland, parotid gland. जो पैरोटिड ग्लैंड है जनरली आमतौर पे वो हमारी क्या करती है, सूज जाती है, स्वेलिंग आ जाती है।
Hearing loss is serious complication in mumps. कई बार कानों ने सुनना छोड़ देते हैं, कानों ने मतलब कान सुनना बंद कर देते हैं, ठीक है, ये इसका एक सीरियस कॉम्प्लिकेशन है। There is not any specific treatment is available, इसके लिए कोई स्पेसिफिक ट्रीटमेंट अवेलेबल नहीं है, तो हम लोग सिम्टम्स के हिसाब से लड़ाई लड़ते हैं, ठीक है। Causative agent paramyxovirus, a member of rubella virus family, है ना, ये याद करेंगे, पैरामिक्सो वायरस इसका एजेंट है। एपिडेमियोलॉजी, सोर्स ऑफ इन्फेक्शन कहां से आता है ये, patient suffering from mumps and subclinical. Subclinical का मतलब क्या है, जिसके अंदर mumps का वायरस तो मौजूद है लेकिन वो कंडीशन नहीं आ रही है, अभी दिख नहीं रही उसके अंदर, बहुत हल्की सी है, जरा सी है, उससे भी फैल सकता है। एज और सेक्स की बात करें, common in age group 5 to 9 year के जो बच्चे होते हैं, ज्यादातर देखो आपने 5 से 9 साल के बच्चों के गलसुआ हो जाता है। अफेक्टेड बोथ सेक्सेस, दोनों ही सेक्सेस मेल फीमेल दोनों को इक्वली अफेक्ट करेगा। पीरियड ऑफ इन्फेक्टिविटी की बात करें तो disease remains infectious 6 day before the symptoms and swelling of parotid gland diminish, ठीक है ना। आ, 6 दिन सिम्टम्स के 6 दिन सिम्टम्स के आने से पहले 6 दिन तक क्या रहता है, इन्फेक्शियस रहता है, and swelling of parotid gland diminish, और जब तक कि पैरोटिड ग्लैंड की स्वेलिंग चली नहीं जाती है तब तक वो क्या रहेगा, इन्फेक्शियस रहता है, यानी कि इन्फेक्शन फैला सकता है। इंक्यूबेशन पीरियड कितने दिनों में पनप जाएगा, 2 से 3 हफ्ते हैं। Mode of transmission direct contact आ गया विद सलाइवा, है ना, खाना ना खा रहे हैं, झूठी चम्मच उसकी भी खा ली, उसने उसकी झूठी चम्मच से खा लिया, और रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट फिर आ गया droplet from mouth, nose, coughing, talking, बात करते हुए कई बार थूक निकल जाता है। Sharing item such as water bottles, cups, participating in close contact activity, है ना, डांस वांस कर रहे हैं या बोतल पानी पिया, झूठी बोतल, झूठी बोतल से दूसरे ने पानी पी लिया, तो इस टाइप से ये क्लोज कॉन्टैक्ट या ड्रॉपलेट मेथड है, फैलता है। तो अब मेरे ख्याल से मोड ऑफ ट्रांसमिशन आ गया, क्लियर हो गया। मेन चीज क्या याद करनी है, एपिडेमियोलॉजी के अंदर 3-4 पॉइंट और कॉजेटिव एजेंट, ठीक है ना। बात बाकी तो उसके बाद क्या है, क्लिनिकल प्रेजेंटेशन डायग्राम देख के क्लियर हो गया। पफी चिक्स, है ना, कैरेक्टराइज्ड बाय पफी, फूले हुए, पफ मतलब फूला हुआ, ठीक है, ये पफ होता है, okay. And tender swollen jaw, tender मतलब जो काफी नाजुक सा हो जाता है, दर्द करता है छूने भर से। Symptoms of mumps observed in 16 से 18 डेज ऑफ इन्फेक्शन, ठीक है, 16 से 18 दिन के इन्फेक्शन, जो अरे <laughs> सिम्टम्स ऑफ mumps ऑब्जर्व, जो सिम्टम्स होते हैं वो 16 से 18 दिन के इन्फेक्शन के बाद हमको दिखना शुरू हो जाते हैं। साइंस एंड सिम्टम्स, फीवर है, सर दर्द है, स्वेलन जो जबड़ा सूज गया है, मसल्स है क्या है, मांसपेशियों में दर्द हो रहा है, टायर्ड, थकान लग रही है, tiredness, loss of appetite, appetite मतलब भूख, लिख लो, देखो मैं लिखता नहीं हूँ, मैं बोल देता हूँ, एपेटाइट मतलब भूख, भूख तो गायब हो जाएगी। रोल ऑफ फार्मासिस्ट क्या बोलेगा भैया, वैक्सीन लगाओ, एजुकेट करेगा, प्रमोट करेगा, प्रोवाइड करेगा वैक्सीनेशन, पीपल को गाइड करेगा, बताएगा भैया अप्रोप्रिएट हैंड, हैंड हाइजीन बना के रखो, हाथ वाथ प्रॉपर धुलो अगर आप किसी पेशेंट के साथ रह रहे हैं, नहीं भी रह रहे हैं, बीमारी फैली हुई है तो खाना पीना हाथ धुल के खाओ। जनरल इलनेस मैनेजमेंट, जो आम छोटी मोटी बीमारियां हैं मम से रिलेटेड, तो उसको किस तरह से आप मैनेज करेंगे। Pharmacist should stay updated about the current cases, तो ये ऊपर वाले सारे पॉइंट यहाँ पर हैं। mumps, ठीक है ना, mumps के जो करंट केसेस हैं उनसे वो वाकिफ रहेगा कि कितने केस फैल रहे हैं, कैसा क्या कंडीशन है। Recommend for isolation for appropriate duration, वो कहेगा लगभग भैया mumps हो गया, लगभग 10 दिन के लिए आप अलग रहिए, ना के बराबर जुड़िए किसी से, जिससे कि दूसरों को वो ना फैले, ठीक है ना, यानी कि थोड़ा सा कट जाए 8-10 दिन के लिए दुनिया से। प्रोवाइड एजुकेशन रिगार्डिंग कॉम्प्लिकेशंस, अगर कोई कॉम्प्लिकेशंस है तो उसको कैसे डील करना है उसके रिगार्डिंग में क्या करेगा वो एजुकेशन देगा। तो रोल ऑफ फार्मासिस्ट सिंपल सी चीज है, लिख देंगे मन से बनाकर। चलें आगे। <laughs> अब आता है influenza. influenza सबने सुना है ना, influenza, हम लोग जुकाम को भी influenza बोलते हैं, तो बेटा यस, ये रियलिटी है, जो जुकाम उखाम होता है हमारा, हम लोग कहते हैं ना वायरस, तो वायरस का कोई इलाज नहीं है। <laughs> वायरस का कोई इलाज नहीं है। वायरस जो है आएगा, बॉडी उसे लड़ती है और लड़ने के बाद फिर उसको किल कर देती है, हमारी बॉडी फिर ठीक हो जाती है। वो 7 से 8 दिन तबाही मचाता है हमारे शरीर में, ठीक है। फिर वायरस की बीमारी दवाई नहीं है तो फिर covid 19 क्या था तो बेटा उसका वैक्सीनेशन था, ठीक है ना। हम लोग क्या करते हैं, जितनी वायरस की जो बीमारियां होती है ना, हम लोग उनके सिम्टम से लड़ते हैं। वायरस आया, बुखार आ रहा है, शरीर दर्द हो रहा है, तो हम लोग सिम्टम्स की गोलियां देते हैं, क्योंकि वायरस से तो बॉडी को खुद ही लड़ना है, ये बात आप समझ लें। तो it is a infectious disease, ठीक है ना, ये क्या है, इन्फेक्शियस। वैक्सीनेशन एक अलग चीज होती है, ठीक है ना, वैक्सीनेशन एक अलग चीज होती है और किसी चीज के लिए दवाई देना, दवाई से ठीक करना, वो एक अलग चीज होती है। Generally refer to as flu, हम लोग जनरली क्या बोलते हैं, फ्लू बोलते हैं, जुकाम उखाम हो गया, हम कहते हैं जुकाम आया 6-7 दिन में अपने आप सही हो जाएगा, बोल देते हैं ना ऐसे, ठीक है। Influenza is characterised by fever, pain and general weakness, है ना। जब भी जुकाम उखाम खांसी होती है तो बुखार सा आता है, दर्द होता है, कमजोरी सी मालूम पड़ती है। अब जरा बात को समझना है यहाँ पर, कॉजेटिव एजेंट influenza का, it is caused by RNA virus belonging to Orthomyxoviridae family. Orthomyxoviridae family का जो वायरस होते हैं, आरएनए वायरस होते हैं, वो influenza के अंदर आते हैं। अब influenza जो है, बहुत ध्यान से, 4 कैटेगरी में है हमारे पास।
कितनी कैटेगरी में है? चार, influenza ए, बी, सी और D. Infect both human and animal. बेटा ये मार्क करेंगे, वन मार्क्स क्वेश्चन है ये। Constantly changing and capable of causing flu pandemics, ये लगातार बदलते रहते हैं अपने आप को, लगातार क्या करते हैं, चेंज करते रहते हैं, है ना। और capable of causing flu pandemic, pandemic flu जैसे covid 19 influenza की कैटेगरी का है, इसी कैटेगरी के अंदर आता है, ठीक है। इसी कैटेगरी के अंदर कुछ वायरस है जिनको अभी हम डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। दूसरा है B, only found in human, ये केवल ह्यूमन में होता है। Less severe than influenza type A. जितने भी अभी तक swine flu है, covid 19 है, ये सब टाइप ए कैटेगरी के हैं, सब खतरनाक वाले होते हैं। टाइप बी केवल इंसान में पाया जाता है और ये उतना खतरनाक नहीं है जितना कि ऊपर वाला है। टाइप जो सी है generally cause mild illness, do not cause epidemics, ये एपिडेम-, एपिडेमिक्स क्रिएट नहीं करेगा और हल्की फुल्की बीमारियां देता है। और डी जो है प्राइमरली अफेक्ट कैटल, भेड़ बकरियों को अफेक्ट करता है। अब जरा गौर से देखना, इस तरह से काटा है इसको। अभी इसका डायग्राम क्यों लेके आया हूं मैं, उसका वजह है वायरस को समझो। वायरस कुछ ऐसा होता है ना, इसको हम ऐसा ऐसा काट देते हैं तो इसके ऊपर के जो ये देख रहे हो, ये, ये इसके ऐसे दिखा दिए, ठीक है, तो क्लियरिटी नहीं आती, तो मैं वायरस को पूरा लेके आया यहाँ पे डायग्राम। अब समझो, ऊपर की कवरिंग होती है, ये ऊपर की क्या एनवलप है वायरस का, ये ऊपर का क्या है, ये, ये एनवलप है, पूरा बंद होता है फुटबॉल की तरह। ये इसके अंदर क्या है, दिस इज आरएनए, इसका आरएनए हो सकता है, इसका डीएनए यानी कि इसका जेनेटिक मटेरियल, ये इसका क्या है, जेनेटिक मटेरियल। अब जेनेटिक मटेरियल ऊपर जो कवरिंग होती है ना बेटा, ऊपर की जो कवरिंग होती है उसके ऊपर क्या है, कुछ प्रोटीन्स पाई जाती हैं। जो प्रोटीन देखो लाल है, इन्हीं प्रोटीन्स की हेल्प से हम लोग एंटीजन बना, ओ वैक्सीन बनाते हैं कई बार, ठीक है। जैसे कि इसके ऊपर पाया जा रहा है हेमाग्लूटिनिन नाम का और न्यूरो, आ, आ, न्यूरा, न्यूरामिनिडेज, ठीक है, न्यूरामिनिडेज नाम के दो पाए जा रहे हैं। और तीसरा एम टू आयन चैनल, ये चैनल्स हैं, यहां से अंदर बाहर चीजें होंगी। और ये दो कैटेगरी हमारे पास क्या आ गई, इसके ऊपर पाए जाने वाले एनवलप के ऊपर पड़ते हैं। अब ये जो हीमोग्लोटी, अ, हीमाग्लूटिनिन है और न्यूरामिनिडेज है, ये बहुत सारे प्रकार के पाए जाते हैं अलग-अलग वायरस में, ठीक है ना। तो इसकी हमने कैटेगरी कर दी, हीमोग्लोटि-, अ, हीमोग्लूटिनिन करीब 19 प्रकार की है, वन टू नाइनटीन, तो H one, H two, H three इस तरह से हमने दे दिया है। और न्यूरामिनिडेज भी इस तरह से बहुत सारे प्रकार की पाई जाती हैं, इसको भी वन टू थ्री कैटेगरी में डाल दिया है। तो एक आपने सुना होगा हिनी H one N one swine flu, तो एच वन यानी इसका एच वन ये वन प्रकार की पाई जाती है, एन ये भी वन, एक नंबर वन प्रकार की पाई जाती है, तो एच वन एन वन इसके हिसाब से नाम पड़ता है, ठीक है। तो इसी को अब जो हम, आ, अपना वैक्सीन बनाते हैं वो इसी को कि इसको पहचान लेगा, अच्छा न्यूरामिनिडेज वन है, मार दो इसको, ये खतरनाक वाला है। तो इस तरह से वैक्सीन हमारी बनती है वायरस के लिए, ठीक है। बात समझ में आ रही है। ये आरएनए पार्ट, ये वो है आरएनए न्यूक्लिक पार्टिकल हो गया हमारे पास, आरएनए न्यूक्लिक पार्टिकल, अब देखो क्या है, इसे पिक्चर ऑफ influenza फ्लू, मेरे ख्याल से पिक्चर थोड़ा समझ में आया होगा, वायरस को थोड़ा समझने में हेल्प हुई होगी, ठीक है। तो कह रहा है ये जो पिक्चर है ये फ्लू का है, अ वायरस, ठीक है। Influenza A virus are classified by subtype based on the properties of their haemagglutinin. कह रहा है जो influenza ए वायरस है, ठीक है, जो influenza ए वायरस है ये वाला, इसको हम लोग ना फर्दर डिवाइड करते हैं, डिपेंड करता है किसके आधार पर डिवाइड कर रहे हैं, हीमेग्लूटिनिन जो मैंने बताया ये ब्लू वाले हैं, और न्यूरोएमिनिडेज जो एन है, सरफेस प्रोटीन, जो सरफेस से प्रोटीन पाई जाती है वो प्रोटीन किस प्रकार की है, ठीक है ना। There are 18 different, uh, hemagglutinin subtypes and 11 different neuraminidase subtypes. Subtypes are named by combining the H and N numbers. Example H1N1, H3N2. तो जो h1n1 हम लोग कई बार हिनी बोल देते हैं, है ना, <laughs> हिनी बोल देते हैं। तो एक्चुअली ये बात आपको समझ में आ रही होगी कि हम लोग इनके ऊपर किस प्रकार की प्रोटीन पाई जाती है, उस प्रोटीन के आधार पर इनकी नेमिंग कर देते हैं और उसी के आधार पर फिर हम लोग क्या करते हैं, इनकी, आ, वैक्सीन बनाने की कोशिश करते हैं। बात क्लियर हो गई नाउ। तो ये थोड़ा सा नॉलेज के लिए था कि h1n1 का मतलब क्या है, एच का मतलब क्या है, एन का मतलब क्या है। एपिडेमियोलॉजी की बात करें तो सोर्स ऑफ इन्फेक्शन केसेस, कोई केस होगा या सब क्लिनिकल केस। सब क्लिनिकल केस मतलब पूरी तरीके से इन्फेक्शन नहीं है किसी इंसान को, उतना प्रॉपर इन्फेक्शन नहीं है, ठीक है। एज और सेक्स की बात करें, all ages and both sexes are vulnerable. Vulnerable मतलब बीमारी होने की संभावना है। Period of infectivity, spread the infections to other up to 7 days from the beginning of the disease. बीमारी की शुरुआत होने से लेकर 7 दिनों तक ये इन्फेक्शियस रहता है, फैलाता है अपने आप को। इंक्यूबेशन पीरियड 18 से 72 घंटे का है। मोड ऑफ ट्रांसमिशन अगेन वही ड्रॉपलेट इन्फेक्शन है, ड्रॉपलेट न्यूक्लियाई हो गया, स्नीजिंग आ गया, कफिंग आ गया, बात करते हुए हो गई, talking, virus enter via respiratory tract, ठीक है ना। फिर हमारी बॉडी में कैसे घुसता है, हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के थ्रू घुसता है। तो ये जो हमने यहाँ पर क्या पढ़ा है, influenza को पढ़ रहे हैं बेटा, ठीक है ना। एपिडेमियोलॉजी, अब इसमें और अगर हम समझने की कोशिश करें तो influenza is a highly infectious, बहुत ज्यादा इन्फेक्शियस है, viral disease that can occur as a pandemic, ये पेंडेमिक की तरह फैलता है। तो इसकी हम अभी वैरायटी पढ़ेंगे influenza की, कई सारी वैरायटी जो पेंडेमिक हुई है, swine flu था, अपना covid 19 था, ठीक है। पेंडेमिक हो सकता है ये, एपिडेमिक हो सकता है, एपिडेमिक आउटब्रेक, आउटब्रेक मतलब समझते हो ना, एकदम से किसी बीमारी का फैलना, and in form of sporadic cases.
स्पोरेडिक केस क्या होता है? जनरली जो आमतौर पे इंसानों को होता नहीं, ज्यादा कदा कभी कभार जो हो जाती हैं चीजें असामान्य तौर पर, नॉर्मल नहीं होता है। अब majority of human infections are caused by either type A और बी influenza वायरस। ज्यादातर influenza वायरस ए और बी हैं जो इंसान के अंदर बीमारियां पैदा करते हैं। influenza वायरस चार कैटेगरी की याद आ रही है, ऐसे नहीं पढ़ते चले जाना, दिमाग में भी रखना है। influenza बताया था ना मैंने, चार कैटेगरी की है, सबसे खतरनाक ए है, यही सबसे ज्यादा फैलता है, ए और बी। ये सी डी तो बहुत ना के बराबर है। Clear? Type A has been associated with wide spread epidemics and pandemics. Type A की वजह से बहुत सारे एपिडेमिक और पेंडेमिक होते हैं, while type B has infrequently implicated in regional epidemic. Type B की वजह से रीजनल, किसी एक एरिया में हो जाएगा, है ना, जैसे किसी एक हिस्से में बहुत ज़्यादा डेंगू फैल गया, किसी एक हिस्से में बहुत ज़्यादा फ्लू फैल गया, तो किसी एक एरिया में रहेगा, पेंडेमिक नहीं होगा। Influenza type C infection cause only a mild respiratory illness. C की वजह से बहुत ही हल्की इलनेस होती है इन टेम्परेट क्लाइमेट्स। जो टेम्परेट क्लाइमेट है, seasonal epidemics of the virus occur mainly during the winter time. जो एपिडेमिक्स आते हैं सीजनल, वो जनरली विंटर में आते हैं, टेम्परेट, टेम्परेट रीजन में। कंपेयर टू ट्रॉपिकल, देखो एक और होता है टेम्परेट और ट्रॉपिकल। ट्रॉपिकल रीजन होते हैं जो थोड़ा सा और ऊपर की तरफ होते हैं, पोल की तरफ। <coughs> Where it may occur throughout the year. Tropical region में जो लोग रहते हैं या जो हिस्सा पाया जाता है, बेटा अर्थ बना दूं फिर से मैं, ये इक्वेटर होता है, ये तुम्हारा यहां से लेके यहां तक ये ट्रॉपिकल वाला टेम्परेट है, थोड़ा सा और ऊपर चले जाएंगे तो ये ट्रॉपिकल होता है। इतना हिस्से में जो लोग पाए जाते हैं ना चारों तरफ अर्थ में, वो ट्रॉपिकल रीजन कहा जाता है, ठीक है। तो कंपेयर टू ट्रॉपिकल रीजन, यानी कि टेम्परेट और ट्रॉपिकल कंपेयर करें तो ट्रॉपिकल रीजन में थ्रू आउट द ईयर पूरे साल होता रहता है ये, ठीक है। Resulting in much more irregular outbreaks. Irregular, कोई पता नहीं है कब एकदम से बीमारी फैल जाएगी। The epidemics caused by influenza virus are estimated to result in about 3 to 5 million cases of severe illness. जो एपिडेमिक्स होती हैं, ठीक है ना, वो लगभग 3 से 4 मिलियन सीवियर केसेस हैं इसके, and up to 500,000 death world wide. इतने केसेस ये कर चुका है और इतनी मौतें ये कर चुका है, ठीक है ना, क्लियर है। 500,000 मतलब लगभग 5 लाख मौतें जो है ये कर चुका अभी तक। क्लिनिकल प्रेजेंटेशन की बात करें तो ये सबसे पहले रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को अफेक्ट करता है, जो हमारी सांस श्वसन नली है, हमारी सांस का जो रास्ता है उसको अफेक्ट करेगा by attack of influenza virus and leads to disease और इन्फेक्शन। उसके बाद फिर हमारी बीमारी फैलती है, इन्फेक्शन फैलता है। साइन सिम्टम्स की बात करें तो फीवर आएगा, सरदर्द होगा, कफ आएगा, खांसी होगी, गले में खराश हो जाएगी, बॉडी में दर्द होता है, उल्टी आती है, डायरिया है और लिथार्जी है। डायरिया है और लिथार्जी, लिथार्जी मतलब आलस, अरे यार कुछ करना ही नहीं है, सोलो थोड़ा सा। Role of pharmacist, Pharmacist should be recommended for vaccine, कहेगा भैया वैक्सीन लगवा लो। Drugs to be prevent transmission of influenza virus are live attenuated vaccine, split virus vaccine और रिकमेंडेड वैक्सीन, है ना। जो ड्रग्स उसको बचाने के लिए हैं, है ना, वायरस को बचाने के लिए, उसके लिए क्या क्या है, लाइव अटेन्यूएटेड वैक्सीन, वैक्सीन के प्रकार हम लोग पढ़ चुके हैं। स्प्लिट वैक्सीन, ठीक है, रिकॉम्बिनेंट वैक्सीन, जो वैक्सीन है अलग अलग तरीके की जो भी वैक्सीन है, ये वैक्सीन की टाइप है। अगर आपको टाइप याद नहीं रखनी है तो आप सीधा याद रखो, आ, drugs prevent to transmission of virus are vaccine, यहाँ सीधा वैक्सीन कर देना, ये सारी लाइन हटा देना, और लाइन अगर किसको समझ में आती है तो लाइनें लिख देना। Then prophylactic drug such as amantadine, prophylactic मतलब बचाव के लिए जो एक ड्रग दी जाती है, that is your अमांटाडीन। बाद आगे फिर वही बोलेगा influenza, क्या, क्या कहेगा, हाइजीन बना के रखो, अलग रहो जिसको हो गया है उससे दूरी बना के रखो, मास्क बना के रखो, ये सब चीजें आप एक्स्ट्रा जोड़ सकते हैं इसमें। क्लियर है। अब influenza की वजह से, influenza की कैटेगरी में आने वाले पाँच बीमारियाँ और हैं जो influenza की ही कैटेगरी में आते हैं, ठीक है, जिसमें सबसे पहले हमारे पास क्या आएगा, avian flu आने वाला है। क्या आने वाला है, avian flu, या जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, बर्ड फ्लू। एवियन मतलब, एवियन मतलब हवा, जो ऊपर हवा में है, ठीक है ना, तो avian flu या bird flu. The disease occur due to infection with avian, यानी कि बर्ड्स के द्वारा होने वाला जो फ्लू है, फ्लू अब समझ में आता ही है, influenza ऐसे सर्दी खांसी जुकाम जो हो रहा है, तो ये नॉर्मल वाला सर्दी खांसी जुकाम नहीं होता है, खतरनाक वाला होता है, ठीक है। Influenza flu type A virus, अब ये मत पूछना टाइप ए क्या, टाइप ए आई बताया चार टाइप के थे, type A, type B, type C और टाइप डी। तो bird flu type A virus है, टर्म्ड एज avian influenza, इसको हम लोग avian influenza भी कहते हैं। Virus occur naturally among wild aquatic birds, जो वाइल्ड एक्वेटिक बर्ड्स हैं, पानी के अंदर पाए जाने वाले बर्ड्स हैं, उनके अंदर पाया जाता है वायरस ये। Bird flu virus do not normally infect human, आमतौर पर इंसानों को अफेक्ट नहीं करता है, but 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 however sporadic, sporadic का मतलब हो गया ओकेजनली, यदा कदा, जाने किस प्रकार से किसी ना किसी तरीके से ह्यूमन को इंफेक्शन हो जाता है बर्ड फ्लू वायरस से, और फिर वो ह्यूमन बाकी सब में फैला देता है, ठीक है। Causative agent influenza virus type A, epidemiology, source of infection bird flu है, occur naturally in wild water, flow and spread into the domestic poultry like chicken. फिर वहाँ से जो एक्वेटिक वाटर वाली बर्ड्स होती हैं वहाँ से बीमारी फैलती हुई जो चिकन, डक्स, गीज जो हमारे पालतू पोल्ट्री होती है वहाँ पे फैल जाता है। It spread through contact with an infected bird. यहाँ फीसेस होना चाहिए बेटा, क्या होगा ये फीसेस मतलब पॉटी और secretion from its nose, mouth और आई, यानी कि जो बर्ड्स इन्फेक्टेड है उसकी जो फीसेस हैं या उसके नोज का जो इन्फेक्शन है या माउथ है या आईज है उसको टच में आ जाते हैं हम लोग इंसान, या कोई दूसरी बर्ड टच में आती है तो उससे फिर क्या है आगे फैलना वो स्टार्ट हो जाता है। इंक्यूबेशन पीरियड की बात करें दो सौ सत्रह दिन है। इन्फेक्टिव पीरियड की बात करें तो तीन से पांच दिन का इसका इन्फेक्टिव पीरियड है।
मोड ऑफ ट्रांसमिशन की बात करें तो bird flu spread through close contact with dead और अलाइव इन्फेक्टेड बर्ड। अब बर्ड चाहे जिंदा हो चाहे मर गई, इसलिए देखा कई बार जब बर्ड फ्लू फैलता था तो दिखाते थे हम लोग ना, मास्क वास्क पहन के पूरा ढके हुए, फिर उनको दफना देते थे, जला देते थे पूरा, क्योंकि मरे हुए से ही फैल जाता है। मरा हुआ पंछी भी बर्ड फ्लू फैला सकता है। It includes touching infected birds, ठीक है ना, यहाँ पर क्या हम लोग किसी इन्फेक्टेड बर्ड छू लें, ड्रॉपिंग और बेडिंग एंड किलिंग और preparing infected poultry for cooking, जो इन्फेक्टेड उसको उसकी कुकिंग कर रहे हैं हम लोग, ठीक है ना, या बेडिंग है या किलिंग है, मतलब जो भी उसको किसी ना किसी प्रकार जब हम उसको टच कर रहे हैं तो उससे क्या है हमको ये इन्फेक्शन फैल जाएगा। क्लिनिकल प्रेजेंटेशन, हाई टेम्परेचर, बुखार आएगा, हॉट गरम गरम लगेगा, कांपेंगे, कपकपी लगेगी, शिवरी, शिवरी मतलब कपकपी आना, मसल्स में पेन होगा, सर में दर्द होगा और कफ, खांसी वगैरह आएगी। साइन सिम्टम्स की बात करें, अर्ली सिम्टम्स, शुरुआत में डायरिया होगा, सिकनेस, बीमारी जैसे लगेगी, पेट में दर्द होगा, चेस्ट में दर्द होगा, ब्लीडिंग, नाक से खून आ सकता है, गम्स एंड कंजक्टिवाइटिस, नाक से और मसूड़ों से खून आ सकता है, और कंजक्टिवाइटिस जो आंखों में इंफेक्शन हो सकता है, ठीक है। रोल ऑफ फार्मासिस्ट अगेन वही, FDA approved a vaccine and limited protection, ठीक है ना, एफडीए ने क्या कर रखी है, वैक्सीन वगैरह बना रखी है, आप उनको लें। रिकमेंडेशंस फॉर ट्रैवलर्स, जो घूम रहे हैं, जो घुमंतु लोग हैं, जिनका घूमते फिरते काम है, बिना घूमे उनका जॉब नहीं होती है, उनके लिए कुछ रिकमेंडेशन है कि अवॉइड करें डोमेस्टिकेटेड बर्ड्स, डोमेस्टिकेटेड बर्ड्स को अवॉइड करें खाने पीने से लेकर हर एक चीज से। People should avoid rural areas, गांव देहात में ना जाएं, small farms and open air market में एकदम से ऐसे ना घूमे, घूमे तो मास्क लगा के घूमे, ठीक है ना। Wash hand, wash hands with alcohol 60% based sanitizer while travelling. जब आप घूम फिर कर घूम रहे हैं इधर से उधर तो अपने हाथों को लगातार 60% अल्कोहल से क्या करें, जिस अल्कोहल की मात्रा 60% है उससे वॉश करते रहें। Ask about flu shot, flu shot मतलब इंजेक्शन जो होते हैं, flu shot before travelling it reduces risk infection. घूमने से पहले अगर आप फ्लू शॉट ले लेते हैं, इंजेक्शन ले लेते हैं फ्लू का, तो आपको क्या है इन्फेक्शन होने के चांस कम हो जाएंगे। तो तमाम चीजें इस तरह से वो क्या करेगा, जागरूक करेगा। पोल्ट्री और एग की बात करेंगे तो कहेगा कि भैया जब खाना खाने के शौकीन हो, नॉनवेज खाते हो तो खूब पकाओ उसे, अच्छे से पकाओ, cook thoroughly, heat before eat and cooked until juice run clear, ठीक है, जब तक कि जूस उसका पूरा धुलते धुलते हैं ना हम लोग, पूरा निकल ना जाए, उसको अच्छे से हीट करें, लगभग 74 डिग्री सेंटीग्रेड बता रखा है, ठीक है। Avoid cross contamination, cross contamination का मतलब क्या होता है कि हमने वहीं पे क्या रखा है, जिस जहां पे हमने इनको धोया वहीं पर ही हमने सब्जी भी धुल दी, अपने खाने वाली हरी सब्जी धुल दी, तो उसका पानी हरी सब्जी में लग सकता है, दैट इज कॉल्ड क्रॉस, एक से दूसरे में फैल जाना। तो hot water should use for washing और कटिंग, गर्म पानी का इस्तेमाल करना है, और जहां पे हमने पोल्ट्री वाली चीजों को धुला है वहां पे हम दूसरी चीजें ना धुलें, ठीक है, steer clear of raw egg, अंडों से दूर रहें, ठीक है, और eggshell washed and under cooked eggs avoided. अगर आप खा ही रहे हैं उसके बावजूद भी तो एगशेल को अच्छे से, ऊपर के अंडे की परत होती है उसको अच्छे से धुलें और अंडे को अच्छे से कुक करें। अंडर कुक अंडा ना खाएं, अंडर कुक मतलब सही से जो पका हुआ नहीं है। क्लियर है बातें? तो हमारे पास अब क्या चलने वाला है, सारा का सारा flu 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 चलने वाला है। तो influenza के अंदर हमने पहला क्या पढ़ लिया, avian flu पढ़ लिया। स्टार्ट करें इसको। अच्छा चलो फटाफट मुंह धुल लो, ठीक है, पानी वानी डाल लो चेहरे पे, पानी पी लो, आते हैं फटाफट पांच मिनट में इसको स्टार्ट करते हैं। ओके ओके, तो पी लिया पानी, धो लिया मुंह, स्टार्ट करें। चलो तो अब आते हैं हम लोग इसका जो influenza का ही जो avian flu पढ़ लिया था, अब h1n1 या इसको हम swine flu भी कहते हैं। तो it is a viral infection which infects pigs, mostly किसको इन्फेक्ट करता है, पिग्स को इन्फेक्ट करता है। Quite rare in human, humans के अंदर काफी कम है, है ना, फैल गया फैल गया ना, ह्यूमंस में नहीं आता। During the 2009-10 flu season, a new H1N1 virus began causing, uh, began causing illness in human. 2009-10 के बीच की बात है, जब ये swine flu फैला था, पिग से आया था, तो इंसान बीमार होना शुरू हो गए थे। It was often called swine flu and was a new combination of influenza virus. इसको हम लोग swine flu भी कहते हैं, स्वाइन पिग से रिलेटेड वर्ड है, ठीक है, और influenza वायरस एक नया कॉम्बिनेशन है influenza वायरस का, that infects pigs, birds and humans. पहले पिग को इन्फेक्ट करता था, अब ये पिग्स के साथ साथ बर्ड्स को और ह्यूमंस को भी इन्फेक्ट करने लगा है। Causative agent influenza A virus of Orthomyxoviridae family, है ना, आ, ये वही influenza ए का वैरायटी है ये, और कौन सी फैमिली है, ऑर्थोमिक्सोवायरिडी फैमिली है। एपिडेमियोलॉजी की बात करें तो सोर्स ऑफ इन्फेक्शन क्या है, H1N1 infect the cells lining of nose, नाक के अंदर जो परत है उनको जाकर के इन्फेक्ट करता है, जो गले के अंदर की परत है उसको इन्फेक्ट करेगा, सेल्स की जो सबसे अंदर की परत होती है, लंग्स के अंदर की जो परत है, ठीक है ना, enters through inhalation of contaminated droplets. Droplets मतलब वही हवा में जो फैला हुआ है उसको इनहेल कर लिया तो चला जाता है बॉडी के अंदर। इंक्यूबेशन पीरियड की बात करें तो 1 से 4 दिन का है। कॉन्टेजियस पीरियड 5 से 7 दिन आफ्टर सिम्टम्स डेवलप, जब सिम्टम्स आ जाते हैं उसके बाद इसका 5 से 7 दिन कॉन्टेजियस पीरियड रहता है। न्यूट्रिशन की बात करें तो sufficient amount of vitamin C should taken, vitamin C को लेना चाहिए, कहीं ना कहीं हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग भी करती है। For keep away H1N1, citric fruits, spinach and etcetera should be take. खाने की बात करेंगे तो सिट्रिक फ्रूट्स और जो पालक है वो खाने से क्या रहता है, काफी फायदा रहता है h1n1 में।
होस्ट फैक्टर की बात करें तो occur in every age group, हर किसी को भी किसी भी एज ग्रुप में हो सकता है, ऐसा जरूरी नहीं कि बच्चों को होगा कि बूढ़ों को होगा, किसी को भी हो सकता है। Population does not have immunity to virus, population के पास, जिस पॉपुलेशन के पास इस वायरस के लिए इम्यूनिटी नहीं है उसको हो जाएगा। Complications higher in people with asthma, cardiac disease, renal disease and pregnancy. Complications बहुत ज़्यादा हो जाती हैं जिनको अस्थमा होता है या कार्डियक दिल की बीमारी है, रीनल किडनी प्रॉब्लम है या प्रेगनेंसी है, उनको अगर ये हो जाता है swine flu तो कंडीशंस बहुत ज़्यादा खराब हो जाती है। Low temperature and low humidity favour aerosol transmission. देखो लो टेम्परेचर, अगर टेम्परेचर कम है यानी कि हम समझ सकते हैं जो सर्दियों के स्टार्टिंग का मौसम है, ह्यूमिडिटी है, ह्यूमिडिटी भी कम है, तो वो एरोसॉल ट्रांसमिशन जो छींक दिया और जो एरोसॉल बन गया समझाया था मैंने अभी, उसके थ्रू इसका ट्रांसमिशन बहुत आसान हो जाता है। कब? लो टेम्परेचर और लो ह्यूमिडिटी में। और explaining the seasonal nature of influenza in temperate climate, और यही वजह है कि ये सीजनल है, कुछ खास सीजन में ही फैलता है, अदरवाइज नहीं फैलता है। In tropical climate influenza infections are associated with increased rainfall, यानी कि जाहिर सी बात है जब रेनफॉल हो जाती है उसका टेम्परेचर थोड़ा गिर जाता है, ठीक है ना, तो जो ट्रॉपिकल क्लाइमेट है वहां पर बरसात जितनी ज्यादा उसके बाद swine flu उतना ज्यादा। Mode of swine flu नहीं, sorry H one N one. Mode of transmission की बात करें तो H one N one virus spread through pigs, है ना, swine flu ही है ये, ठीक है, दिमाग से उतर जाता है, कोई बात नहीं। H one N one virus spread through pigs and due to close contact from object. तो बेटा यहाँ पे अब आपको बातें को समझ में आ रही होंगी, देखो मैं फिर कह रहा हूँ सारे एक साथ मत पढ़ना, ठीक है ना, दो दो चार चार पांच पांच का पढ़ना और लिंकअप करके पढ़ना, कौन कौन से पॉइंट कॉमन है। कॉजेटिव एजेंट तो सबका अलग होगा लेकिन बाकी चीजें बहुत सारी कॉमन मिलने वाली हैं, तो कोशिश करना उन कॉमन को एक साथ इकट्ठा करके चलो ताकि ये सारे पॉइंट किसी में भी लिख सको। क्लिनिकल प्रेजेंटेशन, ठीक है, it, uh, in severe cases it leads to respiratory failure and death. तो रेस्पिरेशन का फेलियर हो जाता है, सांस लेने में दिक्कत होती है या फिर सांस नहीं ले पाते हैं। जब सांस नहीं ले पाएंगे तो क्या हो जाएगी भाई, मौत हो जाएगी। साइन सिम्टम्स की बात करें तो बॉडी में दर्द होगा, कफ होगा, खांसी आएगी, ठंड लगेगी, चिल्स, हेडेक, सर में दर्द होगा, फीवर होगा, सोर थ्रोट, गले में खराशें हो जाएंगी, टायर्डनेस, थकान लगेगी, उल्टी होगी, वॉमिटिंग और डायरिया, लूज मोशंस हो जाएंगे। रोल ऑफ फार्मासिस्ट फिर से वही सारे आ जाएंगे यहाँ पर। Should using mask while coughing and sneezing, ये सब में लिख सकते हैं, मास्क पहनो भैया जब भी खांस रहे हो, छींक रहे हो। Should wash their hand with soap and water, अगर हाथ लगा लिया है या कुछ किया है तो अपने हाथों को अच्छे से धुलें। People avoid touching their nose, mouth and avoid spread of germs, ठीक है ना। अगर आप अपने नाक को और मुंह को हाथों से टच नहीं करते, अब आप क्या करते हो, खांस लिया फिर चलते चलते किसी हैंडल को छू लिया तो उस हैंडल में भी लग गया, दूसरे इंसान ने हैंडल को छुआ उसने अपने मुंह पे लगा लिया, हाथ ऐसे मुंह पोछा तो उसको हो गया। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, अपने फैलाव को रोक सकते हैं। तो आप अपने मुंह को और नाक को हाथों से ना छुएं, रुमाल का यूज करें। Avoid contact with sick people, जो लोग बीमार हैं उनसे दूर रहें। Self isolate the infected people, खुद से ही जो बंदा इन्फेक्टेड है उसे अलग कर दें, ठीक है ना, इसी में भलाई है सबकी। By using disinfectant regulating temperature preventing the transfer of swine flu to human being and also prevent from human to human transmission. देखो हम डिसइंफेक्टेंट यूज करेंगे और टेम्परेचर को रेगुलेट करेंगे, है ना, जो एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर जहां पे हम रह रहे हैं तो वहां पर क्या है, कुछ एक खास टेम्परेचर पे ज्यादा इजीली फैलते हैं, तो टेम्परेचर रेगुलेट करके, ठीक है, और डिसइंफेक्टेंट का यूज करके हम लोग ट्रांसफर रोक सकते हैं of swine flu to human, है ना। जहां पे swine flu रह रहे हैं, swine flu नहीं सॉरी, <laughs> जहां पे पिग्स रह रहे हैं, उसका हम लोग क्या करेंगे, टेम्परेचर रेगुलेट कर देंगे, खास टेम्परेचर सेट करेंगे उस एरिया का, ठीक है, मैनेज करेंगे। जो टेम्परेचर रेगुलेटर हमारी मशीन्स आती हैं उससे क्या है, ये जो swine flu है पनपेगा नहीं है, ठीक है। और इस प्रकार हम लोग इसका फैलाव रोक सकते हैं पिग से इंसान में और इंसान से इंसान में। बात समझ में आ गई, क्लियर है? तो यही सब रोल ऑफ फार्मासिस्ट है, यही सब समझाएगा लोगों को, यही सब बताएगा और इस प्रकार से फैलने से रोकेगा। sars सुना होगा, खूब सुना होगा sars आप लोगों ने, sars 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 है ना। क्या है इसकी full form? Severe acute respiratory syndrome. Severe acute respiratory है ना, सांस लेने की जो सिंड्रोम है, सिंड्रोम है not disease. हमारे जो सांस लेने की जो वो होती है ना, पूरा सिस्टम होता है वो कमजोर हो जाता है, उसमें फिर तरह तरह की बीमारी लगती है आकर के और फिर अल्टीमेटली डेथ हो सकती है। तो the sars CoV strain है ना, सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, ये सिंड्रोम जो sars है उसका रीजन कौन है? Corona virus. तो corona virus पहले से ही है, लेकिन जो अभी फैला था वो टू नाम दिया गया उसको, वो थोड़ा सा अपना रूप बदल के आया था, ठीक है ना। तो ये जो स्ट्रेन है emerged in November 2002 in Guangdong province China. China में पहली बार आया था ये, कहां देखा गया था ये? गुआंगडोंग प्रोविंस में। The strain, ये स्ट्रेन मतलब इसकी जो ये प्रजाति है, causes the disease severe acute respiratory syndrome. हमारा जो रेस्पिरेटरी सिस्टम था उसको पूरी तरीके से डैमेज कर दे रहा था। It is new strain of corona virus. ये corona virus, अच्छा corona virus काफी पहले से है, ये एक नया स्ट्रेन आया, फिर कोविड वाला एक और नया स्ट्रेन आया, एक और नई प्रजाति आ गई। तो ये एक नया स्ट्रेन था corona virus की, and genetic structure is different from previous corona virus. इससे पहले sars कोविड corona virus से पहले के जो corona virus एग्जिस्ट करते थे, जिनको हम जानते थे, वो उतने खतरनाक नहीं थे। ये वाला अपना रूप बदल के आया और ज्यादा खतरनाक था। It is serious disease which affect your ability to breathe. ये खतरनाक बीमारी है जो हमारी ब्रीथ करने की एबिलिटी है, क्षमता है सांस लेने की, ब्रीथ करने की, उसको अफेक्ट करता है, प्रभावित करता है। The world health organisation जो डब्ल्यू एच ओ है, named this type of pneumonia, ये जो इस प्रकार का निमोनिया हो जाता था इसकी वजह से उसको नाम क्या दिया गया? Severe acute respiratory syndrome, syndrome because of its severity. ये इतना ज्यादा सीवियर है कि इसको निमोनिया का ही नाम दिया गया, ठीक है ना। तो ध्यान रखेंगे sars क्या है, एक प्रकार का निमोनिया है।
कॉजेटिव एजेंट corona virus आ गया। एपिडेमियोलॉजी, तो सोर्स ऑफ इन्फेक्शन क्या रहेगा, virus get transmitted through respiratory droplet. Again source of जो इन्फेक्शन है वही होगा, ड्रॉपलेट हो गया। Produced when infected person coughs और स्नीजेस, जब वो खांसता है छींकता है तो ड्रॉपलेट्स क्रिएट होते हैं, वहां से फैलता है। इंक्यूबेशन पीरियड 2 से 7 दिन का है तो और 14 दिन तक हो सकता है इसका incubation period. Mode of transmission की बात करें तो uninfected individual can get infected, जो अनइन्फेक्टेड है उनको कहां से लगेगा, deposition of respiratory droplet, again वही आ गया ड्रॉपलेट मेथड, ठीक है ना, droplets released by infected individual after a cough और स्नीज गेट ट्रांसमिटेड। जो ड्रॉपलेट रिलीज हुआ है, निकला है इन्फेक्टेड इंडिविजुअल, जो इन्फेक्टेड इंसान से उसे खांसने छींकने से जो ड्रॉपलेट्स पैदा हुए हैं, ठीक है ना, वो ट्रांसमिट हो जाएंगे बाय एयर, हवा के through, and deposit on mucous membrane of mouth, nose and eyes. हमारी आंखों में या नाक का जो म्यूकस मेम्ब्रेन है, मुंह का म्यूकस मेम्ब्रेन है, वहां पर जाके चिपक जाते हैं, फिर ये धीरे से हमारी बॉडी में चले जाते हैं। Surface contact, healthy person get infected on coming contact with surfaces और object contaminated with the infected droplet, है ना। सिस्टम पे काम कर रहे हैं, पहले बड़ा होता था, हम लोग चले जाते हैं कैफे वगैरह चले जाते हैं, तो कईयों को जुकाम होता है, छींक दिया, काम करते करते छू, तो सारा किस पे आ गया, कीबोर्ड पे आ गया। अगला बंदा आया, उसने भी उसी पे काम किया, उसके हाथों में लग गया। इसीलिए कहा जाता है अपना रुमाल अलग रखें, अपने हाथों से भी अपना नाक या मुंह नहीं पोंछना चाहिए। आप कहां से इन्फेक्टेड होंगे नहीं पता। फिर आदमी सोचता है कि यार मैं तो कहीं गया भी नहीं, मेरे को कहां से लगी बीमारी। होता है ऐसा कि मैं तो यार कहीं गया ही नहीं और बताओ मेरे को बीमारी लग गई। अच्छा, इंक्यूबेशन पीरियड कितना है, 2 से 7 दिन या कई बार 14 दिन। अब 14 दिन हो चुके, आप किसी कैफे में गए थे, फिर आप सोच रहे हैं यार मैं 2-4 दिन में कहाँ गया था, कैसे बीमारी लग गई है, ठीक है। तो इसीलिए इस चीज़ को समझें, आप फार्मासिस्ट बनने जा रहे हैं अब, और लोगों को भी समझाना है। क्लिनिकल प्रेजेंटेशन, शुरुआत के सिम्टम्स की बात करें तो खांसी होगी, सांस लेने में दिक्कत होगी, डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग, और फीवर आएगा लगभग 38 degree centigrade etcetera. Common symptoms जो सब में ही देखने को मिलते हैं, चिल, ठंड लगेगी, कफ आएगा, खांसी आती है, बुखार है, सरदर्द है, हेडेक है, मसल्स पेन्स है, यानी कि मांसपेशियों में दर्द होगा। लेस कॉमन सिम्टम जो बहुत ही कम देखने को मिलते हैं, कफ विद फेलगम, है ना, मतलब कि कफ आएगा, खांसी आएगी, उसके साथ जो गाढ़ा गाढ़ा म्यूकस निकलता है, डायरिया हो सकता है, गले में खराश आएगी, नॉइजिया, जी मिचलाना, वॉमिटिंग, उल्टी आ सकती है, रनी नोज, नाक बह सकती है। ये बहुत ही कम देखने को मिलता है, ये शुरुआती सिस्टम, ये कॉमन लगभग हर किसी में देखने को मिलते हैं। रोल ऑफ फार्मासिस्ट अपना फिर से वही आ गया, role of pharmacist, isolate patient in hospital, hospital में जो पेशेंट है उसको एक अलग वार्ड में रखें, और कम्युनिटी है ना, यानी कि बाहर घूमने उमने ना दें ऐसे पेशेंट को, ज्यादा घर पे है तो एक घर में अलग कमरे में रखें। Provide protection to the medical and paramedical staff while handling patient, ठीक है ना, प्रोवाइड प्रोटेक्शन, ग्लव्स वगैरह इस्तेमाल करें, और जो वो होती है अपनी किट होती है, किट पहने अपनी। Provide timely report and accurately, time time पे जो रिपोर्ट है वो प्रोवाइड होती रहनी चाहिए कि क्या अभी इसके कंडीशन चल रही है।
Maintain proper hygienic condition, hygienic condition जिनको नहीं हुआ है वो लोग प्रॉपर हाइजेनिक कंडीशन मेंटेन रखें, और जिसको है उसके भी आसपास हाइजेनिक कंडीशन बना के रखें जिससे कि दूसरों को ना फैले। Washing the hands and use mask, तो ये कॉमन है बेटा। Role of pharmacist, role of pharmacist वाले पार्ट को फटाफट स्किप करके आगे बढ़ सकते हो, ठीक है ना, इसमें कुछ खास नहीं है। M E R S full form बेटा यहाँ बहुत जरूरी है, मिडल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, ठीक है ना, मिडल ईस्ट तो एरिया के हिसाब से है जहां पर ये फैला है करके। It affect the respiratory system, severe symptoms may cause death, है ना, ये भी रेस्पिरेटरी सिस्टम को अफेक्ट कर रहा है, बहुत ही ज्यादा खतरनाक सिम्टम होगा तो मौत हो सकती है। कॉजेटिव एजेंट की बात करें, strain of again corona virus known as MERS-CoV, ठीक है ना, corona virus के लिए तो ध्यान रखेंगे इसका भी कॉजेटिव एजेंट कौन है, corona virus. Epidemiology, source of infection, तो MERS-CoV is zoonotic virus that transmit from animal to human. Zoonotic मतलब एनिमल, एनिमल में पाया जाने वाला वायरस है, ये जानवरों से इंसानों में फैलता है। एज ग्रुप की बात करें तो 50 से 59 की जो एज ग्रुप के लोग हैं वो सबसे ज्यादा रिस्क होता है इन्फेक्शन का, ठीक है ना। 30 से 40 साल के जो बीच के लोग हैं mostly risk of for infection, ठीक है ना। तो हाई रिस्क, उसके बाद थोड़ा बहुत जो रिस्क है वो 30 से 40 वालों को होता है। इन लोगों के अंदर क्या है ये, क्योंकि उनका वीक हो जाता है काफी ज्यादा रेस्पिरेटरी सिस्टम, बुढ़ापा आ चुका होता है, तो उनके अंदर ये जल्दी फैलता है। Infective period, contagious period is not known, कब इसका जो इन्फेक्टिव पीरियड हमें नहीं पता है, but is actively present in the body, ठीक है ना, बट ये बॉडी में मौजूद होता है और फैलता बहुत तेजी से, लेकिन कब तक रहता है इसका भी आइडिया नहीं है। इंक्यूबेशन पीरियड कितने दिनों में पनप जाएगा, 2 से 14 दिन के अंदर अपने लक्षण दिखाना शुरू कर देता है। मोड ऑफ ट्रांसमिशन अगेन वही है ना, मोड ऑफ ट्रांसमिशन वही है सारे, spread from the infected person to coughing and close contact, ठीक है ना। तो मोड ऑफ ट्रांसमिशन बेटा सबका ध्यान रखेंगे, ये सब में लिख देंगे क्लोज कॉन्टैक्ट, और कोई तरीका है ही नहीं क्योंकि respiratory infection है और फिजिकल, मतलब क्लोज तो हो ही गया, और ड्रॉपलेट, और क्या हो जाएगा, ड्रॉपलेट मेथड। क्लिनिकल प्रेजेंटेशन की बात करें, MERS it does not produce any symptoms in some cases, कुछ केसेस में ये किसी प्रकार के सिम्टम्स नहीं दिखाता है, बट जिनके अंदर दिखाता है उनमें fever, coughing, difficulty in breathing. अब बेटा सिम्टम्स भी देखोगे ना तो लगभग सब में कॉमन जैसे ही है। डायरिया है, गले में खराश है, जी मिचलाना है, vomiting, runny nose, blood in cough, खांसते वक्त उसमें कफ आ सकता है जो हमारा खांसी में, ठीक है ना। तो ये सारे इसके कॉमन सिम्टम्स हैं। रोल ऑफ फार्मासिस्ट अगेन वही, hand should wash with sanitiser and soap, है ना, हाथ को धुलना है, किससे धुलना है सबको पता है। Proper respiratory hygiene measure, proper hygiene मतलब साफ सुथरा वातावरण, वातावरण रखना है। Nose, eyes, mouth should not be touch without washing, ठीक है ना। अगर आप मुंह को टच करना भी चाह रहे हैं तो पहले उसको धुलें अच्छे से या साबुन से मुंह धुल लें, फिर अपने चेहरे वहरे को टच करें। Surface and object should be clean with disinfectant, patient के आसपास का जितना भी एरिया है उसको डिसइंफेक्टेंट से क्लीन करना है। Prevention, human to human transmission कैसे रोकेंगे, use mask, glove, eye protection, है ना। मास्क पहनेंगे, दस्ताने पहनेंगे, फेस मास्क पहनेंगे जिससे कि आंखें बची रहें। Long sleeve gown while handling infected person, जो लंबे वाले गाउन होते हैं ना जैसे covid 19 पहनते हैं वो पहनेंगे, ठीक है ना। आइसोलेट द पेशेंट, और पेशेंट को आइसोलेट करके रखेंगे, अलग करके रखेंगे जिससे कि वो दूसरों को फैला ना सके। क्लियर है? covid 19 आ गया अपना, इसके बारे में सबको पता है, तो इसको फटाफट रीड करते हैं। Caused by novel corona virus now called severe respiratory syndrome corona virus 2, यानी कि इसको क्या कहा जाता है, ये रहा सीवियर, हाँ sars है ना, ठीक है, रेस्पिरेटरी corona virus 2, ठीक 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 ठीक, ओके। अ, क्या हो गया, caused by novel corona virus now called severe respiratory syndrome corona virus 2, और हाईली कॉन्टेजियस है, spread direct contact and droplet method, infected person से फैलता है डायरेक्टली, ठीक है ना। Causative agent severe respiratory syndrome, severe acute respiratory syndrome आना चाहिए था, ठीक है, sars कोव टू। क्लियर है? हम्म, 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 हम्म। ठीक है ना, ये एक्यूट है ना, वहां मिस हो गया, वही मैं कहूँ कुछ गड़बड़ लग रही है, सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, ठीक है ना, तो यहाँ पे इसको ध्यान रखेंगे, severe acute respiratory syndrome corona virus 2, है ना, है तो वही influenza वायरस ही है। Source of infection droplet method, discharge of saliva, cough and sneezing, वही सारे सोर्स ऑफ इन्फेक्शन सेम रहेंगे। एज और sex, older and underlying medical problems, ठीक है ना, जो लोग बूढ़े हैं और जिनको कुछ मेडिकल प्रॉब्लम है किसी प्रकार की, शरीर में कोई ना कोई बीमारी है, are at more risk of developing serious illness, उनको ज्यादा खतरनाक बीमारी हो सकती है। पीरियड ऑफ इन्फेक्टिविटी की बात करें तो duration for which patient with covid 19 remains infective is unclear, उसकी इन्फेक्टिविटी का नहीं पता है अभी, क्योंकि हमने देखा था लोग महीनों महीनों भर हो जाते हैं उसके बाद ही इन्फेक्शन कर रहे थे, ठीक है ना, तो कब तक इन्फेक्शन फैला सकता है उसका कोई आइडिया नहीं है अभी, एग्जैक्ट नहीं है क्लियर, बट जो इंक्यूबेशन पीरियड है वो 114 दिन है ना, इसीलिए हम लोग 14 से 15 दिन के लिए कोई जो इंसान होता था किसी एरिया से आया जहां corona virus होता था, उसे 14 दिनों के लिए हम लोग क्या करते थे, आइसोलेट कर देते थे। यही इसका इंक्यूबेशन पीरियड है, यानी कि 14 दिन के अंदर वो अपने लक्षण दिखा देगा। Mode of transmission direct contact, droplet, ठीक है ना, टचिंग, कंटेमिनेटेड सरफेस, वही सारी चीजें सेम है, यहाँ पर कुछ खास नहीं है। क्लिनिकल प्रेजेंटेशन यहाँ सबको पता है, covid 19 affect different people in different way, है ना, हर किसी को थोड़े से अलग अलग तरीके से लक्षण दिखते थे। Usually people with mild to moderate illness can recover at home, जिनको थोड़ा बहुत प्रॉब्लम होता था वो घर पर ही ठीक हो जाते थे, बट जिनके सिम्टम्स हैवी होते थे, फीवर आएगा, कफ आएगा, थकान लगेगी, दर्द होगा, गले में खराश पड़ जाएगी, स्मेल चली जाती थी ना, सूंघ, सूंघने की क्षमता, टेस्ट चला जाता था, सर में दर्द है, रैश ऑन स्क्रीन, लालपन होता था, डायरिया वगैरह होता था, ये सारे कुछ सिम्टम्स देखने को मिले। सीरियस सिम्टम्स, जिनको डिफिकल्टी इन ब्रीथिंग, सांस लेने में दिक्कत हो रही है, चेस्ट में पेन है, लॉस ऑफ स्पीच, बोलना उनका क्या हो गया, बोलने में दिक्कत आ रही है, और मूवमेंट, चलने फिरने में दिक्कत आ रही है, ये सीरियस थे। यानी कि अगर ये कंडीशन आ रही है तो मान के चलो जो कोरोना का केस हुआ है उसमें इंसान फिर बचा नहीं है, वो मर जाता है फिर, ठीक है। रोल ऑफ फार्मासिस्ट क्या कहेगा, मास्क पहनो भैया, 6 फीट की दूरी रखो, वैक्सीन लगाओ, हाथ धुलो, भीड़ से बचो, clean and disinfectant you are used, clean and disinfectants are used, यानी कि क्लीनर होना चाहिए यहाँ पे, क्लीन एंड डिसइंफेक्टेंट, ठीक है, यानी कि जो केमिकल्स होते हैं और डिसइंफेक्टेंट उनको इस्तेमाल करना है ताकि आसपास जो एरिया है जहाँ पे covid 19 वाला पेशेंट रहा है वो पूरा एरिया साफ हो जाए। तो यही सही है, तो मन से बना के लिख सकते हो। तो covid 19 तो मेरे ख्याल से सब लोगों को पता था, इसमें कोई ज्यादा दिक्कत नहीं थी। चलें अब आता है हमारा influenza खत्म अब, ठीक है, अब हमारा influenza खत्म हो गया। influenza के अंदर कितने थे, खुद influenza तो था ही था आ, टोटल, इसीलिए यहाँ पे मैंने 5.5 टोटल influenza के अंदर 5 बीमारियां हमें कवर करनी थी कि influenza कितना खतरनाक है। अब है हमारे पास diphtheria, ठीक है ना, जिसे हम लोग गला घोटू भी कहते हैं। गला घोटू क्यों कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर एक ग्रोथ होती है जिसकी वजह से फिर, अ, सांस लेने में दिक्कत होती है, तो गला घुटने जैसा फीलिंग आता है, तो इसे गला घोटू बोल देते हैं। अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट डिजीज है, देख सकते हैं हम लोग गले के आसपास ये जो परत सी जम रही है, ठीक है ना, यहाँ पे भी जम जाती है, यहाँ पे भी आ जाती है, तो फिर सांस लेने में दिक्कत आती है। कैरेक्टराइज्ड बाय सोर थ्रोट, गले में खराश हो जाती है, इन्फ्लेमेशन ऑफ म्यूकस, म्यूकस में इन्फ्लेमेशन हो जाएगी, स्वेलिंग हो जाएगा, दर्द हो जाएगा, ठीक है। Mucous membrane of throat, pharynx, tonsil and nose, यानी कि mucous membrane of throat, pharynx, tonsil and nose, इन तीनों का ही जो मेम्ब्रेन है वहां पे क्या आएगी, इन्फ्लेमेशन आ जाएगी। Common in children but after development of vaccine it is less common. पहले बच्चों में बहुत पाया जाता था बट बाद में वैक्सीन आ गई इसकी तो अब ठीक है, ज्यादा नहीं होता है। तो कह रहा था सूडो मेम्ब्रेन, सूडो मतलब नकली मेम्ब्रेन, एक फॉल्स मेम्ब्रेन यहां ग्रो कर रही है इन द पोस्टीरियर फेरिंग्स, पीछे की तरफ, फेरिंग्स के पीछे की तरफ। It can become very large and may obstruct the airway. इतनी बड़ी हो जाती है कि जब हम लोग सांस लेते हैं ना नाक से, तो इसको क्या करती है, ऑब्स्ट्रक्ट कर लेती है, रोक देती है, तो सांस नहीं ले पाते फिर हम लोग। कॉजेटिव एजेंट, अब यहां से स्टार्ट हुआ हमारे पास कोरिनोबैक्टीरियम डिप्थेरिए, यानी कि इससे पहले सब क्या थे, वायरल के वो थे, तो वायरस वाले डिजीज अलग कर लेना, बैक्टीरिया वाले डिजीज अलग कर लेना, ठीक है। ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया होता है, रॉड शेप का होता है। एपिडेमियोलॉजी, सोर्स ऑफ इंफेक्शन की बात करें तो सोर्स ऑफ इंफेक्शन में भी पेशेंट और carrier and carriers are 5 to 8 year old, ठीक है ना। सोर्स ऑफ इंफेक्शन कौन हो सकता है, पेशेंट हो सकता है, कोई कैरियर हो सकता है। कैरियर का मतलब जिसके अंदर ये कोरिनोबैक्टीरियम बैक्टीरिया तो मौजूद है लेकिन उसके अंदर सिम्टम्स नहीं आ रहे हैं, उसको हम कैरियर बोल देते हैं। एंड कैरियर्स आर 5 से 8 ईयर ओल्ड, जो कैरियर्स होते हैं जनरली 5 से 8 साल के बच्चे होते हैं। एज और सेक्स की बात करें, it occur in children between a 1 to 5 year old, 1 से 5 साल के बच्चों को अंदर देखने को मिलता है। And newborn receive from mother, जो न्यू बॉर्न होते हैं, पैदा हुए बच्चे होते हैं, उनको माँ से ही diphtheria मिल जाता है। Both genders are affected, male female दोनों इक्वली अफेक्टेड होते हैं। Infective material nose and throat contain diphtheria bacilli. Infective material मतलब कहां पर इसके कीटाणु पाए जाते हैं, तो जनरली नाक के अंदर और गले, नाक और गले में इसका सारा बैक्टीरिया मौजूद रहता है। इंक्यूबेशन पीरियड 2 से 5 डेज का है। पीरियड ऑफ इन्फेक्टिविटी may vary from 14 से 28 डेज, यानी 14 से 28 दिन इसका पीरियड ऑफ इन्फेक्टिविटी रहता है। एनवायरमेंटल फैक्टर की बात करें, case of diphtheria occur in all season, हर एक सीजन में ये हो सकता है, although winter month favour its spread, लेकिन जो सर्दियों का समय होता है उनमें ये ज्यादा होता है। मोड ऑफ ट्रांसमिशन ड्रॉपलेट और कैरियर, तो अल्टीमेटली यहां पर क्या है, ड्रॉपलेट वाला मेथड आ जाएगा। कैरियर, जो लोग कैरियर होते हैं जिनके अंदर होता तो है लेकिन वो खुद इन्फेक्टेड, मतलब खुद उनको खुद को बीमारी वाले लक्षण नहीं दिखाई देते हैं। क्लिनिकल रिप्रेजेंटेशन की बात करें, ग्रे और येलो कलर्ड पैचेस, पैचेस धप्पे से आ जाते हैं, appeared on the membrane of upper respiratory tract, है ना, ये जो मेम्ब्रेन है यहाँ पे ग्रे, ये, ये पैचेस धप्पे से दिखाई पड़ते हैं ग्रे कलर के, ग्रे से येलो कलर के हो सकते हैं, appeared on the membrane of upper respiratory tract, जो ऊपर का हिस्सा होता है, सच एज टॉन्सिल, लैरिंग्स और फेरिंग्स, यहाँ पे जो दिख रहा था ऊपर डायग्राम में, ठीक है। साइन सिम्टम्स की बात करें तो फीवर है, थकान लगेगी, गले में खराश होगी, ब्लूइश स्किन, स्किन में हल्का सा नीलापन आ जाता है। रोल ऑफ फार्मासिस्ट फिर से वही कॉमन है, pharmacist should guide the patient, patient को गाइड करेगा हर एक चीज को लेकर कैसे रहना है, क्या खाना है, कैसे मेंटेन करना है। Instruct infected child to stay home at least for 15 दिन, बच्चे से बोलेगा भैया 15 दिन के लिए घर में रहो, अदरवाइज तुम बाहर बीमारी फैलाओगे। एजुकेट अबाउट डीपीटी वैक्सीन, आजकल diphtheria की वैक्सीन मौजूद है, उसके बारे में गाइड करेगा, लोगों को कहेगा लगवाओ, जिनके बच्चे अभी पैदा हुए हैं सबसे कहेगा। मेंटेन गुड हाइजीन, ठीक है ना, एक अच्छी हाइजीन मेंटेन रखें जिससे कि बीमारी आपको ना लगे, आसपास साफ सफाई रहेगी तो बीमारी फैलने के चांस कम हो जाएंगे। whooping cough, जिसे हम क्या बोलते हैं, काली खांसी या कुकुर खांसी। कुकुर खांसी क्यों बोलते हैं इसको, तो होता क्या है इसकी खांसी में, जैसे कि हम लोग कभी खांसते हैं ना <coughs> फिर जब सांस लेते हैं <coughs> इस तरह जब बैक सांस लेते हैं ना हम लोग तो ये आवाज़ आती है, जैसे मैंने अभी मैं आर्टिफिशियल आवाज़ निकाल रहा हूँ ये, लेकिन उनकी आवाज़ ना बहुत अजीब सी होती है, जैसे मैं थोड़ा निकालने की कोशिश करता हूँ, जैसे मैंने खांसा <coughs> फिर जब वो वापस सांस लेते हैं अंदर तो एक अजीब सी आवाज़ आती है, हुप। तो साउंड का नाम क्या रखा गया, हुप साउंड, ठीक है ना। तो इसको देखने के लिए आप लोग एक काम करना, हुप साउंड करके है ना, हुप साउंड करके डाल देना गूगल पे या फिर यूट्यूब पे डाल देना, तो हुप साउंड आपको सुनाई पड़ेगी खांसी वाला, तो वो आपको समझ में आएगी, ठीक है। तो जब सांस अंदर लेते हैं, खांसने के बाद जब सांस लेते हैं तब साउंड आती है, बड़ी अजीब सी साउंड होती है वो, ठीक है, that is called whooping cough. इसे काली खांसी या कुकुर खांसी बोल देते हैं। हाईली इन्फेक्शियस, बहुत ज्यादा फैलती है ये, इट मेनली अफेक्ट चिल्ड्रन, बच्चों को ज्यादा अफेक्ट करती है। Whooping cough occur in 3 stages, मतलब जब आपको हो गया whooping cough तो इसके 3 स्टेज होते हैं, कैथरल स्टेज, पैरोक्सिमल स्टेज और कॉन्वलेसेंट स्टेज, ठीक है। स्टार्टिंग के 10 दिन में कैथरल स्टेज होती है, 2 से 4 वीक जो होती है पैरोक्सिमल स्टेज होती है, लास्ट के 1 टू 2 वीक जो रहती है वो रहती है कॉन्वलेसेंट स्टेज। अब ये है क्या स्टेज, आओ समझते हैं। तो स्टार्टिंग जो स्टेज है जिसे हम कैटरल स्टेज कहते हैं, जो कि 102 हफ्तों के लिए रहती है, यहाँ पर कुछ सिम्टम दिखाई पड़ते हैं। रनी नोज, नाक चलेगी, लो ग्रेड फीवर, बहुत हल्का सा फीवर रहेगा, माइल्ड या ओकेजनल कफ, कभी कभार हल्का सा कफ आ जाएगा, हाईली कंटेजियस, ये जो स्टेज होती है यहाँ पे बीमारी फैलती बहुत जल्दी दूसरे को। स्टेज 2, ठीक है ना, 1 टू 6 वीक में एक्सटेंड टू 10 वीक, 1 से 6 हफ्ते के लिए होती है, बट 10 हफ्तों तक भी हो सकती है। सिम्टम्स क्या है? Fits of numerous, rapid cough, है ना, कफ के बहुत जल्दी जल्दी दौरे से आएंगे, खांसते हैं लगातार, खांस के खांसी आके रह जाती है, ठीक है, फॉलोड बाय हुप, ठीक है, खांसी आएगी फिर एक साउंड आएगा, हुप साउंड आएगा, vomiting and exhaust, exhaustion after coughing, ठीक है ना, और उल्टी ऐसा लग सक-, लग सकता है, और खांसने के बाद ऐसा लगेगा कि बिल्कुल जान से निकल गई, इसी को कहते हैं पारऑक्सिम्स, है ना, इस पास से वर्ड बना है पारऑक्सिज्म, तो पूरा शरीर एकदम टूट सा जाता है, ऐसा लगता है चले गए अब बस। थर्ड स्टेज आती है कॉन्वलेसेंट स्टेज, यहाँ पर क्या है, लास्ट अबाउट 2 से 3 वीक्स, ये 2 से 3 हफ्ते के लिए रहती है। Susceptible to other respiratory infection for many, कई बार दूसरे रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन यहाँ से हो जाते हैं, अदरवाइज यहाँ पर क्या है, रिकवरी होना स्टार्ट हो जाती है, recovery is gradual, coughing lessens, खांसना कम हो जाता है, लेसन मतलब कम होना, but fits of coughing may return, पर खांसी के जो फिट्स है, मतलब खांसी का जो दौरा है, लगातार खांसी आना, वो लौट के आ सकता है। तो इस तरीके से 3 स्टेज में हमने whooping cough को डिवाइड किया हुआ है। पहले में सिम्टम कम है, दूसरे में खांसी बहुत ज्यादा है, तीसरे में वो ठीक हो रहा है। कॉजेटिव एजेंट बॉर्डेला पर्टुसिस, जो कि एक बैक्टीरिया है, ग्राम नेगेटिव बैसिलस बैक्टीरिया है। एपिडेमियोलॉजी, तो सोर्स ऑफ इन्फेक्शन कौन रहेगा, infection in nose and throat secretion, नाक और गले का सिक्रीशन है। रेस्पिरेटरी पढ़ रहे हैं तो नाक गला ही रहेगा। Age sex, it occur in infants and affect all the age group, बच्चों में हो सकता है और हर एक एज ग्रुप के लोगों को अफेक्ट करता है, but highest incidence found in before the age of 5 year, but ज्यादातर जो इसकी घटनाएं हैं whooping cough की वो 5 साल से नीचे के बच्चों में देखने को मिलती हैं। इंक्यूबेशन पीरियड की बात करें तो 7 से 14 दिन का है। मोड ऑफ ट्रांसमिशन अगेन वही स्प्रेड ड्रॉपलेट इन्फेक्शन।
Touching, discharge of infected person, तो टचिंग आ गया, तो वही सारी चीजें हैं, तो इस लाइन को पूरा नहीं पढ़ रहा मैं यहाँ पे, वही ड्रॉपलेट मेथड और टचिंग। अब टचिंग कुछ भी हो सकता है, जैसे मतलब किसी ने खांसा है, उसके हाथ पे लगा है या किसी चीज पे लगा, हमने उसको टच कर लिया, फिर अपने मुंह के पास लगा दिया तो हो जाएगा। Clinical presentation, the uncontrollable and violent coughing, बहुत ज्यादा अनकंट्रोल और वायलेंट, खतरनाक वाली, बहुत भयानक सी खांसी आती है। समटाइम डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग, और कई बार सांस लेने में दिक्कत आती है। साइन सिम्टम्स की बात करें तो हल्का फीवर रहेगा, irritating cough and respiratory whoop, ठीक है, इरिटेटिंग कफ, कफ ऐसा इरिटेट करेगा, और इंस्पिरेटरी हुप, जब सांस लेते हैं ना तब हुप की साउंड आती है। रोल ऑफ फार्मासिस्ट कहेगा भैया अलग रहो पेशेंट से, एजुकेट करेगा वैक्सीन के बारे में, ठीक है ना। Wearing mask and use sanitiser, कहेगा भैया मास्क लगा लो जो आसपास के लोग हैं ताकि जो पेशेंट से आपको ना फैले, या पेशेंट भी मास्क लगाए कि दूसरों को ना फैले। Maintain good hygiene, hygiene maintain करने को कहेगा। Awareness about the whooping cough, whooping cough क्या होती है, कैसे फैलती है, ये लाइन सब में लिख सकते हैं कि कोई बीमारी कैसे फैलती है, कैसे होगी, इस बारे में अवेयरनेस देगा। क्लियर है? तो सिंपल है टॉपिक। देन आते हैं meningococcal meningitis, जिसको कि हम लोग दिमागी बुखार भी कह देते हैं। अब देखो आइटिस मैं पहले ही बता चुका हूं, ये आइटिस, जो आइटिस वर्ड होता है इसका मतलब होता है इंफेक्शन। तो होता क्या है एक्चुअली meningococcal meningitis, अगर जब तुम लोगों ने वो पढ़ा होगा एचएपी में पढ़ोगे, जो हमारा ब्रेन होता है ना, ब्रेन के आजू बाजू एक कवरिंग होती है जिसको हम मेनिंजेस भी कहते हैं, ठीक है ना। उस कवरिंग की उस परत में जब इंफेक्शन हो जाता है तो meningococcal meningitis कहलाता है ये, ठीक है। यहां तक कि यही कवरिंग हमारा जो स्पाइनल कॉर्ड से नीचे आता है ना, इसके आसपास ही पाया जाता है। तो ब्रेन या स्पाइनल कॉर्ड के आसपास की जो कवरिंग है, परत, परत है जो उसको कवर करके रखती है, उसका जब इंफेक्शन होता है तो meningococcal meningitis कहलाया जाता है। It affects the brain membrane, brain की जो मेम्ब्रेन है उसको अफेक्ट कर रहा है and cause severe brain damage, और ब्रेन को डैमेज कर सकता है। Meningitis is characterized by inflammation of, इसकी पहचान क्या है, इन्फ्लेमेशन हो जाएगा, स्वेलिंग आ जाएगी, रेडनेस आ जाएगी, रैशेस आ जाएंगे, कहां पर, मेम्ब्रेन अराउंड द ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड। ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड के आसपास की जो मेम्ब्रेन है उसमें क्या आ जाती है, इन्फ्लेमेशन आ जाती है। This inflammation can begin suddenly, एकदम बहुत तीव्र होती है, एक्यूट होती है और डेवलप्ड ग्रेजुअली, सब एक्यूट, और कई बार धीरे धीरे करके ये बढ़ती है। It is also called cerebrospinal fever, है ना, दिमाग और स्पाइनल कॉर्ड का फीवर है ये, तो इसको सेरेब्रोस्पाइनल फीवर भी कहते हैं।
Causative agent Neisseria meningitis, Neisseria meningitis gram negative diplococci bacteria. तो आप एक बार को ये भले याद ना रखें कि ग्राम नेगेटिव है कि डायप्लोकोकस है क्या है, ये नाम पक्का आपको याद रखना है, निजीरिया मेनिंजाइटिस, ठीक है। एपिडेमियोलॉजी, सोर्स ऑफ इन्फेक्शन क्या है, organism found in nasopharynx of cases, नाक और फेरिंग्स, उस यहाँ पे ढेर सारा भंडार रहता है, छींकेगा खांसेगा तो बाहर निकल के आता है और सेम तरीके से फैलता है फिर। एंड कैरियर भी होते हैं इससे कुछ जिनके अंदर पाए तो जाते हैं बट उनको खुद को बीमारी होती नहीं है। इनहेलेशन ऑफ रेस्पिरेटरी और थ्रोट सिक्रेशन वाया सलाइवा, वही आ गया, जब कोई हेल्दी इंसान रेस्पिरेशन करेगा, इनहेलेशन करेगा, सूंघ लेगा थ्रोट का सिक्रेशन को या सलाइवा को या खांसी को, आ, close contact spread the bacteria, और साथ साथ में जो क्लोज कॉन्टैक्ट जो उसके साथ में पेशेंट के रह रहे हैं उनको भी ये हो जाता है। तो कह रहा है इनहेलेशनल, इनहेलेशन ऑफ रेस्पिरेटरी और थ्रोट सिक्रेशन, जब कोई हेल्दी इंसान इनहेल कर लेगा, सूंघ लेगा, ठीक है ना, सिक्रेशन जो खांसने की वजह से खांसी है या छींका है उसकी वजह से ड्रॉपलेट फैल गए हैं, उसको जब इनहेल कर लेगा, या जो बीमारी वाला इंसान है जिस कमरे में रह रहा है उनकी चीजों को टच करेगा हेल्दी इंसान तो उसको हो जाएगा। एज और सेक्स की बात करें, it affect any one of any age, किसी भी एज में किसी भी एज, अ, सेक्स ग्रुप को हो सकता है, but mainly affect babies, but ज्यादातर बच्चों को अफेक्ट करता है। प्री स्कूल चिल्ड्रन वाले बच्चों को अफेक्ट करेगा, यंग पीपल को अफेक्ट करेगा, बोथ सेक्सेस इक्वली अफेक्टेड, यानी कि बड़ों में कम है बच्चों में ज्यादा पाया जा रहा है, और दोनों मेल फीमेल दोनों में इक्वली अफेक्ट करता है ये। इंक्यूबेशन पीरियड की बात करें तो 210 दिन का इसका इंक्यूबेशन पीरियड है। इन्वायरमेंटल फैक्टर की बात करें, outbreak occur more frequently in dry and cold month, जैसे कि दिसंबर टू जून, जो ड्राई होते हैं ठंडे होते हैं उस समय ये ज्यादा फैलता है। मोड ऑफ ट्रांसमिशन की बात करें तो meningococcal meningitis usually spread through contact with the saliva और nasal secretion of an infected person. जो इन्फेक्टेड पर्सन है उसके सलाइवा, सलाइवा से टच में कब आएगा, छींकेगा जब, खांसेगा, ठीक है। नेजल सिक्रेशन नाक के अंदर जो म्यूकस है उसके टच में कब आएगा, जब वो छींकेगा, जब वो खांसेगा, तो एक ही बात है। स्प्रेड बाय स्मोकिंग, ठीक है ना, फूक मार रहे हो लिया और जो स्मोक है वो गले से होता हुआ फिर आप इंसान बाहर निकलता है, या आप स्मोक कर रहे हो आपकी स्मोकिंग से दूसरा भी स्मोक कर रहा है। प्रोलॉन्ग क्लोज कॉन्टैक्ट और लिविंग विद कैरियर, बहुत लंबे समय से आप किसी के पास टच में रह रहे हो जिसको बीमारी है, या जो कैरियर है जिसके अंदर तो बीमारी है लेकिन उसको खुद को बीमारी दिखती नहीं है, उनके साथ रह रहे हो तो आपको हो जाएगा। तो वो सेम है ड्रॉपलेट मेथड और फिजिकल टच। क्लिनिकल प्रेजेंटेशन की बात करें तो meningococcal meningitis symptoms differ from person to person, ये हर इंसान टू इंसान, एक इंसान से दूसरे इंसान में सिम्टम्स उसके अलग हो सकते हैं। जैसे कि पुअर फीलिंग, बहुत गंदी सी अजीब सी फीलिंग आएगी, कुछ समझ में नहीं आता है। सडन हाई फीवर, अचानक से हाई फीवर आ जाएगा, सर में दर्द हो जाएगा।
ठीक है ना। साइन सिम्टम्स की बात करें तो नॉइजिया, जी मिचलाएगा, उल्टी आएगी, कंफ्यूजन होगा, मेंटल चेंजेस, दिमाग, भाई दिमाग का तो बुखार ही है ये, तो दिमाग स्विंग एक तरह स्विंग करेगा, मूड स्विंग कर सकते हैं, इरिटेबल, चिड़चिड़ापन हो जाएगा, पीले से पड़ जाओगे या नीले से पड़ जाओगे, शिवरिंग, कपकपी लगेगी, हाथ पैर ठंडे पड़ जाते हैं, ठीक है, cold, cold hands and feet. बात समझ में आ रही है। रोल ऑफ फार्मासिस्ट, फार्मासिस्ट के रोल की बात करें तो अगेन वही educate about the polysaccharide vaccine, एक तरह से, या सिंपल रख लो वैक्सीन, वैक्सीन के बारे में बताएगा भैया इसकी वैक्सीन अवेलेबल है, लगवाइए आप। Are safe and effective in children as well as adult, कोई भी लगवा ले, सेफ है। Conjugate vaccine are used in prevention and outbreak response, ठीक है ना। जो अगेन वैक्सीन के प्रकार हैं, एक होती है पॉलीसैकेराइड वैक्सीन, एक होती है कॉन्जुगेट वैक्सीन। अब इस पे टाइप पे जाने की जरूरत नहीं है, सिंपल लिख देना आप लोग, vaccine are used in prevention and outbreak of response, ठीक है, प्रिवेंशन के लिए और आउटब्रेक को रोकने के लिए हम वैक्सीन का यूज कर सकते हैं। प्रोटीन बेस्ड वैक्सीन, एक और प्रकार की वैक्सीन आ गई है, are active against N meningitis B, इसके प्रकार होती हैं ए बी सी डी करके, तो जो, आ, बी प्र-, आ, बी टाइप है हमारे पास, उसके लिए प्रोटीन बेस्ड वैक्सीन काम करती हैं। Chemoprophylaxis reduce the risk of transmission, chemoprophylaxis मतलब मेडिसिन का यूज करके हम लोग पहले से ही इसके ट्रांसमिशन के रिस्क को रोक सकते हैं। फिर आगे वो हाइजीन वाला और तमाम चीजें हम बना देंगे यहाँ पर, मास्क पहनो, ये पहनो, और चार पांच लाइनें यहाँ ऐड कर सकते हैं। क्लियर है बातें? अब आता है हमारे पास एक्यूट respiratory infection. एक्यूट मतलब तीव्र श्वसन संक्रमण, सांस लेने का जो संक्रमण है उसको क्या कहा गया है, acute respiratory infection. ARI क्या है? ARI causes inflammation in any part of the respiratory tract. हमारा जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है, नाक से लेकर के लंग्स के एल्वोलाई तक, किसी भी हिस्से को ये इन्फेक्ट कर सकता है, starting from nose to alveoli, नाक से लेकर के एल्वोलाई तक जाएंगे तो किसी भी पार्ट को ये इन्फेक्ट करेगा। It classified into two category, acute upper respiratory infection AURI और एक्यूट लोअर respiratory infection. तो अपर में क्या क्या रहेगा, जैसे इसके अंदर खासकर क्या रहता है, कॉमन कोल्ड रहेगा, जो कॉमन कोल्ड की बीमारी रहती है, फेरेंजाइटिस ऊपर है, लेरिंजाइटिस ऊपर है, ट्रैकाइटिस और एपिग्लोटाइटिस। तो फेरिंग्स, नेजल कैविटी, फेरिंग्स और लैरिंग्स ये अपर में आ गए। लोअर में कौन कौन आ जाएगा, तो ट्रैकिया है, प्राइमरी ब्रोंकाई है, लंग्स है। तो जब ब्रोंकाई को होगा तो ब्रोंकाइटिस, ठीक है, ब्रोंकियोलाइटिस और निमोनियास। तो लोअर में ये तीन तरह की बीमारियां पैदा करता है, अपर में वो तीन तरह की बीमारियां पैदा करता है, common cold, pharyngitis, laryngitis, tracheitis और एपिग्लोटिस। क्लियर है बातें? तो किस पार्ट में इंफेक्शन होगा उसी हिसाब से हमारी बीमारी होती है, ठीक है। लेकिन कारण एक ही है, acute respiratory infection. Causative agent की बात करें, it include Rhino virus, influenza virus, measles, mumps, adeno virus, corona virus, यानी वायरस तो इसका है ही है, लेकिन इसमें बैक्टीरिया और वायरस दोनों ही क्या है, इन्वॉल्व होते हैं। तो आपको देखो क्या याद करना है, बैक्टीरिया में कौन-कौन से बैक्टीरिया है, ठीक है ना, एज ग्रुप अफेक्टेड ये भी आप दे सकते हो, ये एपिडेमियोलॉजी में आ जाएगा आपका। कैरेक्टरिस्टिक क्लिनिकल फीचर ये आपका क्लिनिकल रिप्रेजेंटेशन में आ जाएगा, ठीक है ना, कि अगर कोरोनोबैक्टीरियम diphtheria होगा तो बच्चों में है ये, diphtheria कहलाता है ये। तो बैक्टीरिया से होने वाले ari है ये, ये वायरस से होने वाले ari हैं, ठीक है ना, याद कर लेने आप लोगों को। पहले एक एक दो दो याद करना, पूरे टेबल याद करने मत बैठ जाना। ये सब आप लिख सकते हैं किस एज ग्रुप, एज ग्रुप वाली बात आ जाती है एपिडेमियोलॉजी में, कॉजेटिव एजेंट भी एपिडेमियोलॉजी में है, क्लिनिकल फीचर या क्लिनिकल प्रेजेंटेशन क्या दिख-, लक्षण दिखाई पड़ते हैं ये भी आ जाएगा हमारा क्लिनिकल प्रेजेंटेशन के अंदर या एपिडेमियोलॉजी के अंदर। तो कोई भी एक एक दो दो आप याद करेंगे, सबसे पहले आप बैक्टीरिया सारे याद कर लेंगे और वायरस सारे याद कर लेंगे। ये आगे के पार्ट भले ही याद ना करें, ठीक है ना, जरूरी है। कुछ मैंने यहां दे दिया आपको, क्लियर है बातें। Epidemiology, it is currently leading cause of death in young children. आज के टाइम पे अगर, अ, यंग बच्चों में जो मौतें हो रही हैं उसका सबसे बड़ा कारण, ठीक है, ari है। इन लो इनकम कंट्रीज, और खास करके ऐसी कंट्रीज जहां पे लोगों की इनकम कम है। The World Health Organization estimate that one third of all death, पूरी मौतों का एक तिहाई भाग जो है बच्चों का below the age of 5 year are due to ARI। यानी कि पूरी दुनिया में छोटे बच्चों की जो मौतें हो रही हैं, है ना, 5 साल से नीचे वालों में, उसमें एक तिहाई मौत ari की वजह से हो रही है, लगभग 4.3 million deaths in real terms in 1993। काफी खतरनाक है बच्चों के हिसाब से। तो आप लोग एक चीज का जरूर ध्यान रखें, हर किसी को वैक्सीनेशन के लिए जरूर प्रोत्साहित करें। बचपन में वैक्सीनेशन हो जाएगा तो ये सब प्रॉब्लम नहीं आएंगी। Contagious period, okay, period ranges between, period ranges between few days before sign, sign आने से कुछ दिन पहले, ठीक है, या सिम्टम आने से कुछ दिन पहले वो कॉन्टेजियस पीरियड है। ग्रीन और yellow discharge is common from nose, green हरा या पीले कलर का नाक से जो बहना होता है वो इसका कॉमन क्या है, आ, इसके अंदर कॉमन देखा गया है ari के अंदर। एज और सेक्स की अगर हम बात करें, females are more affected as compare to male, females के अंदर ये ज्यादा पाया जाता है, फीमेल्स को ज्यादा अफेक्ट करता है। इंक्यूबेशन पीरियड की बात करें तो 2 से 4 दिन, 14 दिन का इंक्यूबेशन पीरियड है। मोड ऑफ ट्रांसमिशन अगेन वही एयरबॉर्न रूट, एयरबॉर्न रूट का मतलब ड्रॉपलेट आ जाएगा यहां पर, ठीक है ना। Microbes are not survive outside the respiratory tract and it transferred person to person contact, ठीक है ना।
तो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के बाहर वो बहुत देर तक जिंदा नहीं रहता है। जैसे किसी ने छींक दिया और डायरेक्ट किसी के ऊपर छींक दिया है तो वो उसके ऊपर आ जाएगा। अब ये उसमें बहुत देर तक हवा में नहीं रहेगा, ठीक है ना। या डायरेक्ट आप पर्सन की चीज़ों को टच कर रहे हैं तो जिसको मान लो ऐसे नाक नोक पोंछी की पेन को छुआ, उसने उसका पेन लिया और उसने भी ऐसे मुंह के पास रख लिया, तो इस टाइप से बहुत सारे कारण होते हैं, ठीक है। क्लिनिकल प्रेजेंटेशन की बात करें तो A R I characterised by runny nose, cough आएगा, ठीक है, न्यूमोनिया हो जाएगा कुछ बच्चों में जो कि डेथ का भी कारण बनता है। साइन सिम्टम्स की बात करें तो गले में खराश है, नाक आएगी, कफ आएगा, फीवर होगा, ठंड लगेगी, डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग, सांस लेने में दिक्कत आएगी, और कान, कानों में भी दर्द वगैरह हो सकता है, कानों की दिक्कत आ सकती है। रोल ऑफ फार्मासिस्ट अगेन वही है, improve living condition, living condition आप इंप्रूव करें, न्यूट्रिशन अच्छा लें, इम्यूनाइजेशन करें, प्रॉपर हाइजीन मेंटेन करें, ठीक है ना। To create education awareness about A R I, education और अवेयरनेस जो है ari के बारे में वो आप प्रॉपर मेंटेन करें, जिससे कि हर किसी के पास नॉलेज हो ari को लेकर के और वो अपने आप को उससे बचा सके। क्लियर है बातें? tuberculosis, इसको बहुत अच्छी तरीके से आप लोग जानते हैं, बहुत ज्यादा इन्फेक्शियस है, ये भी बात पता है, ठीक है। क्या हो जाता है? Inflammation in the lungs and other body parts. Lungs की जो टीबी होती है वो ज्यादा खतरनाक होती है, अदरवाइज टीबी बॉडी में कहीं पे भी हो सकती है, लेकिन लंग्स वाली ज्यादा खतरनाक है। When infected person coughing, sneezing, talking with healthy individual, then disease is spread, है ना। खांस रहा है, कफ कर रहा है, तो वहां से एक से दूसरे को वो लग जाती है। ड्रॉपलेट मेथड है या टचिंग वाला मेथड है, same. Agent mycobacterium tuberculosis. Epidemiology, तो source of infection, the source of infection are, पहला है human source, the patient whose spot, sputum, sputum मतलब जिसका बलगम पॉजिटिव आया है for tubercle bacilli is the main source of infection, यानी कि ह्यूमन टू ह्यूमन ज्यादा फैलता है ये कंपेयर टू बोवाइन सोर्स, यानी कि जो मिल्क प्रोड्यूसिंग बोवाइन होता है ना, जो मिल्क देते हैं। इन्फेक्टेड मिल्क और milk products are major source of infection, यानी कि जानवरों से भी ये आता है हमको, खासकर मिल्क प्रोडक्ट से होता है ये। एज एंड सेक्स की बात करें, it affect any age group and occur mostly in males as compare to females. ये ज्यादातर मेल्स को अफेक्ट करता है और किसी भी एज ग्रुप में हो सकता है, यानी कि ये, ये नहीं देखता है छोटा बच्चा है कि बड़ा है, किसी को भी हो जाता है अगर चला गया बॉडी में तो। सोशल फैक्टर की बात करें, tuberculosis more common occurred in who are malnourished, जिनके अंदर पोषण की कमी है, लिव इन ओवरक्राउडेड हाउसेस, जो कि एकदम भीड़ भाड़ खचाखच एरिया में भरे हुए हैं, एंड पुअर हाइजीन मेंटेन, और जहां पर साफ सफाई उतनी अच्छी नहीं होती है। पीरियड ऑफ इन्फेक्टिविटी की बात करें तो period of infectivity ranges from several months to few years, यानी कि कुछ महीनों से लेकर के कुछ साल तक, यानी जब तक एक इंसान को टीबी रहती है वो टीबी दूसरे को कर सकता है। मोड ऑफ ट्रांसमिशन अगेन वही है, स्प्रेड फ्रॉम ड्रॉपलेट, ठीक है ना। तो कह रहा है sputum spitted out from TB infected person, ठीक है, जो थूकता है उससे हो सकता है, ड्रॉपलेट मेथड है। Directly contact with the infected person, जो पर्सन है उसको डायरेक्टली टच में आ रहे हैं, उसके, उसकी चीजों के टच में आ रहे हैं, ठीक है। Other factor spread the TB, दूसरे फैक्टर क्या है, taking unpasteurised milk from cow infected by TB, किसी काउ को, भैंस को, बफेलो को टीबी है, उसके दूध को आप बिना उबाले अगर पी रहे हैं तो आपको टीबी हो सकता है। Unhygienic condition, poor ventilation, proper अच्छे साफ सफाई नहीं रखते हैं, घरों में प्रॉपर वेंटिलेशन नहीं है तो टीबी के चांसेस बढ़ते हैं। क्लिनिकल प्रेजेंटेशन क्या है, कफिंग फ्रॉम लॉन्ग टाइम, खांसी आती है, वजन कम होता है और फीवर इन इवनिंग, शाम के समय बुखार आता है, और एनोरेक्सिया, एक तरह से ईटिंग हैबिट है, ठीक है ना, खाने की भी एक तरह से बढ़ोतरी सी हो जाती है, तो वो ईटिंग हैबिट भी आपकी गड़बड़ हो जाती है। रोल ऑफ फार्मासिस्ट, वो सर्वे करेगा, केस फाइंड करेगा, है ना, और प्रोग्राम कंडक्ट करेगा जिससे कि टीबी की अवेयरनेस फैलाई जा सके टीबी को लेकर के। Examine and diagnose of infected person, जो जिन पर्सन को टीबी हो गई है उनको एग्जामिन करेगा, डायग्नोज करेगा। Vaccination should be given, vaccination देगा। पीपल शुड बी एजुकेटेड, उनको एजुकेट करेगा कि टीबी कैसे कैसे हो सकती है, ठीक है। Dispense anti TB medicine, anti TB medicine देगा। Framework should be develop to track and improve coordination, वो इस तरह का ढांचा तैयार करेगा अपने एरिया में, सोसाइटी में कि कितने लोगों को हो है बीमारी, ठीक है ना। Framework should be develop to track कितने लोगों को बीमारी है और किस तरीके से इंप्रूव किया जाए कि और ना फैले। तो और बाद बाकी चीजें यहाँ पर हम एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं। क्लियर है बातें? Now the last one is Ebola, last, ठीक है, खुश हो जाओ। Ebola, it is rare but deadly viral infection, काफी कम है बट खतरनाक है, मार देता लोगों को। Having common symptoms such as fever, diarrhoea, bleeding inside and outside the body, body के अंदर या बॉडी के बाहर, नाक कान से कहीं से खून होना आ जाएगा, बॉडी के अंदर ही खून बहना शुरू हो जाता है, नसें फटती है हमारी, ठीक है, लीकेज हो जाती है, फटने का मतलब लीक कर जाती हैं। It also damage organ and spread through the body and reduce blood clotting cells, ठीक है ना, तो ब्लड क्लॉटिंग सेल्स को रिड्यूस कर देता है, ब्लड क्लॉट नहीं हो पाएगा और कई सारे ऑर्गन्स को हमारे अंदर से डैमेज करता है। कॉजेटिव एजेंट क्या है? ebola वायरस। ये भी क्या है, एक वायरस है एक्चुअली, इसको भी वायरस के साथ रखना था बट कोई बात नहीं। Ebola virus disease is caused by infection with the virus of family Filoviridae genus Ebola virus, ठीक है ना। तो ebola वायरस डिजीज जो है, एक्चुअली ebola वायरस की डिजीज उसकी फैमिली है, उसके अंदर ना कई कैटेगरी आती है। जैसे ebola वायरस ये है जायरे ebola वायरस स्पीसीज से होता है, Sudan virus Sudan Ebola virus species से हुआ है, Tai forest virus Tai forest Ebola virus species से हुआ है, ठीक है ना। तो जीनस है ebola वायरस, स्पीसीज सारी अलग अलग हो जाएंगी, ठीक है। आ, बंडी, आ, बूंदी आ, बुंडीबुग्यो वायरस जो है वो बुंडीबुग्यो <laughs> ebola वायरस से हुआ है। रेस्टोन वायरस जो है रेस्टोन ebola वायरस स्पीसीज से हुआ है। Bombali virus Bombali Ebola virus species से हुआ है। जीनस ebola वायरस है, बाकी आगे नाम दे दिए गए हैं। फिर इसके epidemiology, infected animal transmit the virus to other animal like monkey और ह्यूमन, ठीक है। जो इन्फेक्टेड एनिमल्स होते हैं वो इंसानों को और बंदरों में फैलाते हैं। ये कॉन्टेजियस पीरियड 21 से 42 दिन का है, ठीक है, आफ्टर सिम्टम्स होने के बाद। एज और सेक्स की बात करें, risk of infection lowest in 5 से 14 year age children, higher in 2 year below the adult. Okay, higher मतलब 5 से 14 साल के बीच में कम है और हायर है 2 ईयर बिलो, जो 2 साल से कम है और अडल्ट में, ठीक है। इंक्यूबेशन पीरियड 20 से 21 दिन का इंक्यूबेशन पीरियड है। Mode of transmission, Ebola virus get spread by direct contact, direct छूने से आ रहा है। ब्रोकन स्किन, स्किन आपकी टूटी हुई है, कटी फटी है, उसके टच में आ गया दूसरा कोई। Mucous membrane, through blood and body fluid, आपका बॉडी फ्लूइड थूक है, ठीक है, नाक है, किसी से भी आ जाएगा। यूजिंग इन्फेक्टेड ऑब्जेक्ट है, semen of male and by STD, यानी कि सेक्सुअली भी ये ट्रांसमिट होता है, ठीक है। क्लिनिकल प्रेजेंटेशन की बात करें तो Ebola virus damage organ and spread through body and reduce blood clotting, ठीक है, बॉडी ऑर्गन को डैमेज करता है, स्प्रेड थ्रू बॉडी, पूरी बॉडी में फैल जाता है। रिड्यूस ब्लड क्लॉटिंग सेल्स, जो ब्लड को क्लॉट करने वाले सेल्स होते हैं उनको कम कर देता है, जिसकी वजह से ब्लीडिंग होती है। इंक्लूड्स फीवर, इसके अंदर फीवर आता है, थकान लगती है, मांसपेशियों में दर्द होगा, मसल्स पेन, हेडेक, सर दर्द होगा, सोर थ्रोट, गले में खराश आ जाएगी। साइंस एंड सिम्टम्स की बात करें तो serious symptoms are vomiting, diarrhoea, rashes आ जाएंगे पूरी बॉडी के ऊपर, इंपेयर्ड किडनी, किडनी हमारी काम नहीं करेंगे प्रॉपर, लिवर फंक्शन काम नहीं करेगा, मतलब लिवर काम नहीं करेगा प्रॉपर, लिवर फंक्शन खराब हो जाएगा, इंटरनल और एक्सटर्नल ब्लीडिंग हो सकती है, तो ये थोड़ा खतरनाक टाइप का होता है। रोल ऑफ फार्मासिस्ट अगेन वही एजुकेट अबाउट द वैक्सीनेशन कि भैया वैक्सीनेशन लगवाओ। साइन सिम्टम्स क्या होते हैं ebola वायरस का बताएगा, जिससे कि लोग थोड़ा सा भी इसको सिम्टम लगे तो उसको आकर के फटाफट इन्फॉर्म करेगा, ठीक है, हेल्थ केयर प्रोवाइडर को। People should aware the risk factor of Ebola infection, किन लोगों को ज्यादा हो सकता है पता होना चाहिए। Protective measure should be taken, क्या क्या प्रोटेक्शन लेनी है जिससे कि ebola वायरस ना हो। Reduce the risk, to reduce the risk of wild life to human transmission, किस कोशिश करेगा कि जानवरों से इंसानों में ना फैले। Reduce the risk of human to human transmission, लोगों को एजुकेट करेगा, गाइड करेगा कि किस तरह ह्यूमन टू ह्यूमन स्प्रेड ना हो disease. Reduce the risk of sexual transmission, इन सब चीजों में कहीं ना कहीं लोगों को गाइड करता है, लोगों को प्रॉपर क्या करेगा, एजुकेट करता है, जिससे कि प्रिवेंट हो सके, बीमारी ज्यादा ना फैले। तो घूम फिर के पूरे लेक्चर्स में लगभग सेम सेम चीजें हैं, आपको किस पे ध्यान रखना है कि डिजीज कौन सी है और उसका डिजीज क्या है, उसका कॉजेटिव एजेंट कौन है, ठीक है।
ओके, तो ये लेक्चर हमारा यहाँ पर खत्म हो जाता है। चेहरे पे मुस्कान आ गई होगी अब, काफी लेंदी लेक्चर था, चलो कोई बात नहीं, लेक्चर लेंदी था कोई बात नहीं। पूरा लेक्चर नहीं देखना चाहते हैं अगर आप स्टार्टिंग में कुछ पढ़ने के बाद अगर आपको लगता है कि अब दोबारा नहीं देखना है तो नोट्स का लिंक दिया हुआ है, नोट्स को डाउनलोड करें, वहां से आप रिपीट करें। इसमें कुछ भी चीज़ ऐसी नहीं है जो मैंने बहुत एक्स्ट्रा पढ़ा दी है, काम की चीज़ें पढ़ाई है, इतना भी लिख के आएंगे मोर देन इनफ है, ठीक है। कोई प्रॉब्लम है तो मुझे कॉल करें। और उससे भी ज़्यादा अच्छी चीज़ जो है, बच्चे जो यूज़ कर रहे हैं हमारे ऐप को, जहाँ से बच्चों को बहुत फ़ायदा हो रहा है, आप भी इससे जुड़ सकते हैं, ठीक है। और सबसे ज़रूरी चीज़, रिवाइज करना है, पढ़ना है, पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो। All the best.